हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का मैं फिर से only ias foundation channel पर। मैं हूं मोहम्मद आसिम और दोस्तों आज हम लोग अपनी class 10th history की ncert का चैप्टर नंबर 3 करने जा रहे हैं और ये चैप्टर डील कर रहा है the making of a global world से। अब सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूं कि ये चैप्टर का जिस्ट क्या है। इस चैप्टर का जिस्ट, जैसा कि इसका नाम बता रहा है, किस प्रकार से ये दुनिया जो पहले एंशिएंट टाइम्स में आप देखोगे बड़ी सिंपल तरह की जीवन हुआ करता था, कैसे ये दुनिया ग्लोबल हो गई, है ना। यानी कि एक जगह पर अगर कोई इकोनॉमिक एक्टिविटी हो रही थी तो उसका इंपैक्ट दूसरे देशों में कैसे पड़ा, या फिर कोई एक जगह कोई एक जगह किसी कंट्री में प्रोडक्शन हुआ तो किस प्रकार से उस चीज का इस्तेमाल दूसरे कंट्रीज तक कैसे पहुंचा, या फिर हम बात करें लोग कैसे कनेक्टेड कनेक्टेड हुए एक दूसरे से, है ना। एक जगह लोग पहले अफ्रीका में रह रहे थे, एक जगह एशिया में रह रहे थे, तो इतना डिस्टेंस था कि लोगों का ट्रैवलिंग भी नहीं होती थी, लोग मूव नहीं करते थे, तो लोगों के बीच में वो कल्चरल लिंक्स नहीं थे। कैसे होंगे, सोचो ना, सीधी बात है। अरे भैया मैं रह रहा हूं अपने होम टाउन झांसी के अंदर, अगला आदमी रह रहा है जाके सोमालिया में, अब मेरा सोमालिया वाले से क्या लेना देना, कोई लेना देना नहीं है। लेकिन जैसे आज की दुनिया है, आप खोल के बैठ गए इंस्टाग्राम, वहां पर मैसेज हो सकता है, फेसबुक, तो आप कनेक्टेड हो सकते हो। और ये कनेक्शन कैसे पॉसिबल हुआ? टेक्नोलॉजी की वजह से हुआ। तो इस चैप्टर के अंदर हम देखेंगे किस प्रकार से दुनिया जो है वो ग्लोबल हो जाती है, हर एस्पेक्ट में, हर एस्पेक्ट में, पॉलिटिकली, सोशली, इकोनॉमिकली, कल्चरली कैसे होती है, है ना। तो ये किस तरह से ये जो शेप हुई है वर्ल्ड, आज जो दुनिया आप देख रहे हैं ये किस तरह से बनी है। ये पहले ऐसी नहीं थी, पहले बहुत सिंपल थी। पहले जो trade होता था बहुत ही बहुत ही अलग तरीके से होता था, करेंसी का इस्तेमाल कौड़ी में होता था, हम लोग कहते हैं एक फूटी कौड़ी नहीं देंगे, तो ये वर्ड कौड़ी कहां से आया, है ना, इस चीज को यहां पर सब हम यहां समझेंगे, ठीक है। तो इस चैप्टर की चलिए शुरुआत करते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है और काफी आ, मेरे ख्याल से इंटरेस्टिंग लगेगा आपको, क्योंकि हम लोग यहां पर जब फर्स्ट पार्ट पढ़ेंगे द प्री मॉडर्न वर्ल्ड का, तो यहां हम बात करेंगे एक तरीके से रिलेशनशिप की, लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप, आपका आपकी मैडम के साथ नहीं, यहां लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप बात करने जा रहे हैं हम लोग, किस प्रकार से एक जगह के लोग दूसरे जगह से, मतलब लॉन्ग डिस्टेंस जो है वो कनेक्टेड थे। अब कनेक्टेड होने के यहाँ कई तरीके थे, चलिए इसको पहले समझते हैं कैसे शुरू हुआ ये। देखो यार, सबसे पहली बात तो यह है ग्लोबलाइजेशन क्या होता है, इस वर्ड को पहले एक बहुत ही सिंपल भाषा में समझ लेते हैं। ग्लोबलाइजेशन का बेसिक कंसेप्ट ये है कि किस कैसे लोग जो हैं वो एक दूसरे के साथ कनेक्टेड हो चुके हैं, है ना, इंटरडिपेंडेंट हो चुके हैं। अब चाहे वो इकोनॉमिकली हो, चाहे वो सोशली हो, चाहे वो कल्चरली हो। मैं जो खाना खाता हूं, जैसे आपने फॉर एग्जांपल सुना होगा पास्ता, तो आप पास्ता समझते हैं इटली से, लेकिन अभी इस चैप्टर में आप देखोगे तो आपको दिखेगा कि अरेबियंस थे जो पास्ता इटली ले गए और फिर वहां से इटालियन पास्ता ज्यादा फेमस हो गया। आप देखोगे मुगलई फूड होता है, अब ये कहां से आया है ना, जैसे आप देखोगे मोमोज या चाइनीज फूड देखोगे, आप नूडल्स देखोगे, आप नूडल्स जानते हो कि नूडल्स is a Chinese dish है ना, लेकिन वही नूडल्स जब आप पहुंच जाएगा वेस्ट में तो वहां इसको स्पैगेटी कहते हैं। तो डिफरेंट टर्मिनोलॉजीज यूज हुई। तो ये बात कहना कि इस पर्टिकुलर चीज की शुरुआत यहां से हुई, ये गेस वर्क करना थोड़ा टफ टास्क हो जाता है। तो ग्लोबलाइजेशन एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जहां पर यह समझ में आता है बेटा कि कैसे ये दुनिया जो है एक दूसरे के साथ कनेक्टेड हो गई है और कैसे इंटरडिपेंडेंट हो चुकी है। क्लियर है? ये सिंपल से एक एग्जाम्पल हो गया। जैसे मैं आपको और बताऊं ग्लोबलाइजेशन का simple example, for example Covid nineteen. Covid nineteen China में शुरू होता है, ठीक है, रिपोर्ट्स के हिसाब से, फिर उसके बाद दूसरे कंट्रीज में फैलता है वो, राइट। फिर कोई एक कंट्री है जो उसकी वैक्सीन बनाती है, उस वैक्सीन का इस्तेमाल दूसरे कंट्रीज को भी दिया जाता है, वो क्या वैक्सीन, तो वो दूसरे कंट्री में इस्तेमाल हो रही है, राइट। तो ये क्या है? This is nothing but globalization. बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? ठीक है, तो ये ग्लोबलाइजेशन है। तो हुआ क्या कि जब ये वर्ल्ड शुरू हुई, मतलब जब ये वर्ल्ड ग्लोबलाइजेशन की तरफ बढ़ी, जब दुनिया ग्लोबलाइज होने लगी, तो ग्लोबलाइजेशन ने क्या देखा, स्प्रेड शुरू हुआ। किस चीज का फ्लो हुआ? कई सारे चीजों का, जैसे फॉर एग्जांपल फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स फैलना शुरू, अब यहाँ पर फ्लो होना शुरू हुआ। फ्लो का मतलब ये है एक जगह से दूसरी जगह जाना शुरू हो गए, जैसे कि फॉर एग्जांपल गुड्स, जैसे कि फॉर एग्जांपल टेक्नोलॉजी। अब गुड्स है, मान लीजिए कोई एक पर्टिकुलर चीज आ, किसी एक जगह बनती है, जैसे आपने देखा होगा भाई चाइनीज फोन, तो एक जगह प्रोडक्शन हो रहा है इसका, लेकिन इंडिया में भी यूसेज किया जा रहा था। तो गुड्स का ट्रांसफर, टेक्नोलॉजी का ट्रांसफर, इंफॉर्मेशन, जॉब्स, माइग्रेशन, ये सब चीजें। जॉब्स के लिए भी हम लोग जाते हैं, मूव करते हैं, आज यहाँ पर है कल दूसरे कंट्रीज जाके पढ़ाएंगे हम, क-, क-, ये भी होता है टीचर्स के अंदर माइग्रेशन होता है। लोग जो है अभी आप देखोगे कि इंडिया में गांव में रह रहे हैं, वो माइग्रेट करके शहर की तरफ जाएंगे। तो ग्लोबलाइजेशन में कंट्री और कंट्री तो कनेक्टेड हो ही रहे हैं, मतलब देश के अंदर तो कनेक्ट होंगे ही, इंटर कनेक्ट, इंटर कंट्री भी कनेक्शंस यहां पर डेवलप होंगे, ठीक है। तो दुनिया जब ग्लोबलाइज होना शुरू होती है तो देयर वाज अ फ्लो, यानी मूवमेंट होता है किसका, फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स का, गुड्स का, टेक्नोलॉजी का, इंफॉर्मेशन का, जॉब्स का, माइग्रेशन का, इन सब का आपको यहां पर मूवमेंट देखने को मिलता है। क्लियर है? और यह मूवमेंट सिर्फ अपने कंट्री के अंदर नहीं, एक्चुअली आपको नेशनल बॉर्डर्स के अक्रॉस भी देखने को मिलेगा, और कल्चरली भी आपको ये देखने को मिलेगा, कल्चरली भी यहाँ डिफरेंसेस देखने को, मतलब ये कल्चर भी फ्लो होता हुआ दिखेगा। अब सीधी बात है ना, आप देखो इंडियन कल्चर डिफरेंट था, लेकिन आज की डेट में देखो कितना सारा वेस्टर्न कल्चर जो है वो इंडियन, इंडिया में आ चुका है, है ना। तो जिसको बोलते हैं ना westernisation of the Indian culture, वो कॉन्सेप्ट को बात की जाती है कि देखो, देखो भाई इंडिया में पहले जीन्स नहीं थी, पर जीन्स पहनने लगे। पहले मतलब बहुत ज़्यादा पहनावा ऐसा था जो हमारा एथिकल टाइप का था होता था, एथनिक होता था, एथिकल बोल रहा हूँ, एथनिक होता था, लेकिन आज वो देखो वेस्टर्न है। तो ये सब कहाँ से आया, ये कल्चर, ये सब कहाँ से आया? तो ऑल दीज थिंग्स भी ग्लोबलाइजेशन के साथ माइग्रेट करना शुरू हुई। ऐसा थोड़ी है कि हमारे 1600 में भी हमारे जो दादा थे वो भी उठ के गुड मॉर्निंग करते थे, नहीं था, है ना, उठ के मतलब ऐसा चीज़ें नहीं होती थी, बट आज वो चीज़ें हैं। So there is a there is a flow of the culture also, clear है? तो ये चीज़ आई होप यहां पर आपको समझ में आ गई होगी। नाउ अब मैं आपको थोड़ा सा एंशिएंट टाइम से बताता हूं कि क्या चल रहा था। देखो T square plus P square, याद रखना क्या बोल रहा हूं, टी स्क्वायर, टी स्क्वायर से सर याद रखिएगा कि टी स्क्वायर मतलब हो गया ट्रैवलर्स एंड ट्रेडर्स, ठीक है। ट्रैवलर्स यानी कि जो ट्रैवल कर रहे हैं, ट्रेडर्स जो व्यापार कर रहे हैं, प्लस पी स्क्वायर, और पी स्क्वायर क्या हो गया, प्रीस्ट एंड पिलग्रिम्स, यानी कि जो प्रीस्ट हैं, पुजारी हैं, है ना, पादरीज हैं, फादरीज हैं, वो लोग हैं, एंड पिलग्रिम्स। अब ये ट्रैवल कर रहे हैं थ्रू वास्ट डिस्टेंसेस। अब T square plus P square का मूवमेंट हो रहा है, ध्यान रखना, देखो कैसे कनेक्ट हो रहा है। टी स्क्वायर यानी कि ट्रैवलर्स और ट्रेडर्स ये मूव करेंगे, ये क्या लेके जाएंगे, ट्रैवलर क्या ले जाएगा भाई, अपने सामान, अपना साथ सामान ले जा रहा है, ट्रेडर्स व्यापार कर रहा है, प्रीस्ट, पिलग्रिम्स, ये सब मूव कर रहे हैं। और जब ये सब मूव करेंगे ओवर दी वास्ट डिस्टेंसेस, तो ये क्या खाली अकेले चल देंगे? हाँ भैया हम जा रहे हैं, नहीं चलेंगे अकेले। जब ये ट्रैवल करेंगे तो इनके साथ गुड्स ट्रैवल करता है, जब ये ट्रैवल करेंगे तो पैसा रोकड़ा भी लेके चलेंगे, जब ये ट्रैवल करेंगे तो अपनी वैल्यूज भी लेकर चलेंगे, जब ये ट्रैवल करेंगे इनकी स्किल्स, इनके आइडियाज, इनके इन्वेंशंस, ये सब भी ट्रैवल करेंगे इनके साथ। अब मान लो मैं कहीं जा रहा हूं तो खाली क्या मैं चल दूंगा ऐसे ही? नहीं ना। जब मैं जाऊंगा तो मेरे भेजा के अंदर जो आइडियाज फिट हैं वो भी जाएंगे। मैं वहां जाके अपनी बातें बताऊंगा, अपने आइडियाज बताऊंगा, अपने थॉट्स बताऊंगा, अपने बिलीफ बताऊंगा, तो दूसरे देश, दूसरे जगह के लोग मेरे आइडियाज को जान पाएंगे, मैं उनके आइडियाज को जान पाऊंगा जहां मैं गया हूं। तो जब मैं मूव कर रहा हूं तो ऐसा नहीं है खाली मेरे आइडियाज मूव कर रहे हैं। मान लो मैं हूं फॉर एग्जाम्पल यूपी का रहने वाला, बुंदेलखंड का, अब मैं कहीं जाऊंगा, मान लो केरला गया, तो अपनी बुंदेलखंडी लैंग्वेज में मैं बोलूंगा तो मेरी लैंग्वेज का प्रचार एक तरह से वो वो हो रहा है, है ना, लैंग्वेज यहाँ पर फैल रही है, स्प्रेड हो रही है, राइट। मेरी वैल्यूज जो होंगी उस जगह की वो स्प्रेड होंगी। तो अलग अलग जगह की अलग अलग वैल्यूज हैं, कहीं आपको अलग अलग तरह से ग्रीटिंग्स होती है ना, जैसे मिलते हैं तो लोग अलग अलग तरह से ग्रीट करते हैं, तो वो वैल्यूज, वो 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 आपकी चीजें, वो सब यहाँ माइग्रेट होंगी। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात, एंशिएंट टाइम्स में जब ये सब चीजें चली तो ये क्यों मूव करी, काहे के लिए मूव करते थे, क्या करना था? अरे बैठे रहते एक जगह, नेटफ्लिक्स एंड चिल करते, क्या दिक्कत थी? क्यों मूव करते थे? For knowledge, for opportunity, for spiritual fulfilment, या फिर टू एस्केप परसिक्यूशन। इन कारणों की वजह से ये मूवमेंट शुरू होता था। लेकिन एक बात जो आपको यहां समझनी है कि भाई दोस्त, सिर्फ इतनी ही चीज नहीं थी जो मूव करती थी। जब ये सब चीजें मूव करेंगी तो इसके साथ एक चीज और थी जिसने बेड़ा गर्क कर दिया फिर पूरी दुनिया का, और वो था यहां पर जर्म्स एंड डिजीजेस।
अरे खाली इतनी चीज थोड़ी मूव करेगी, क्या बढ़िया बढ़िया चीजें मूव करा दी। जब आदमी मूव करेगा तो आदमी के साथ बीमारियां भी मूव करेंगी। अब आप इमेजिन करिए, मतलब क्या है कहने का, एक बात आपको यहां समझ में आ रही होगी, सर क्या? हाँ, जिस प्रकार से मतलब जर्म्स एंड डिजीज एक ऐसी चीज है जिसको कंट्रोल करना बड़ा मुश्किल काम है। जैसे आपने कोविड नाइनटीन की सिचुएशन देखी है ना, पूरे दुनिया पे इस तरह का कैप्चर किया उसने कि सब चीजें स्टैंड स्टिल पे आ गई, सब चीजें। तो आप एक बार अगर हथियार से लड़ाई लड़ोगे, गोला बारूद से लड़ोगे, उसके खिलाफ लड़ने के लिए दूसरे के पास भी गोला बारूद होता है, दूसरे कंट्री के पास, उसके खिलाफ हम कुछ ऐसा कर सकते हैं। लेकिन जब जर्म्स एंड डिजीज फैलता है तो उसको कंट्रोल करने के लिए that is that sometimes goes beyond the human capacity, और फिर वहां दिक्कत आने लगती है। बात समझ में आ रही है कि नहीं? तो ये सब चीजें जब मूव करी, ये जब एंशिएंट चीजें मूव करी दोस्तों, ये जब एंशिएंट टाइम्स में जब ये चीजें मूव करती हैं आपकी, तो ये सब चीजें मूव करती हैं तो उसके साथ गुड्स, मनी, वैल्यू, स्किल्स। अब सोचो ना, मैं रुपया लेके जाता हूं, अब कहीं और पहुंच गया यूएसए में, अपना रुपया निकाल के दे दिया, चलेगा नहीं? चल, लोग जानेंगे ना मेरा पैसा मूव किया एक जगह दूसरे जगह, तो पता चला डॉलर्स में बिजनेस ट्रेड, ट्रेडिंग होने लगी आज। तो ये सब समझ में आ रहा है कि हाँ ये सब चीजें मूव करेंगे। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात जो ये चैप्टर का फर्स्ट पार्ट फोकस करेगा वो है जर्म्स एंड डिजीज। अभी मैं आपको एग्जाम्पल बताऊंगा किस तरह से जर्म्स एंड डिजीज ने पूरा काम तमाम कर दिया। पहली बार नहीं है, जैसे आप सुनते रहोगे कोविड नाइनटीन स्टार्ट हुआ था तो एक बड़ी ऐसी बातें निकली थी कि हर सौ साल में ऐसी बीमारी रिपीट हो रही है। 2019 में देखी, 1919 में देखी, 1819 में देखी, 1719 में देखी, ऐसी बातें भी उस वक्त आ रही थी, है ना। तो ये आप देखिए जर्म्स एंड डिजीज एक ऐसी चीज है जो अभी आपको पता चलेगा, मैं आपको एग्जांपल दूंगा किस प्रकार से उसने यहां पर इंपैक्ट डाला वर्ल्ड को ग्लोबल बनने में। जैसे कोविड ने वर्ल्ड को और छोटा कर दिया। ग्लोबलाइजेशन क्या करता है? ग्लोबलाइजेशन एक अम्ब्रेला टर्म है, समझ रहे हो? उस ग्लोबलाइजेशन ने दुनिया को छोटा कर दिया है, द वर्ल्ड हैज श्रिंक, छोटी हो गई है। मैं अभी बैठ के यहाँ से कितने सारे बच्चों को पढ़ा रहा हूँ, पता नहीं मेरा लेक्चर हो सकता हो कोई अंडमान एंड निकोबार में बैठ के भी देख रहा हो, हो सकता हो कोई लेक्चर मेरा यहाँ बैठ के यूएस के अंदर भी देख रहा हो, समझ रहे हो, कोई कुछ भी हो सकता है, पॉसिबिलिटी कुछ भी है। तो एंशिएंट टाइम्स में ये सब चीजें दोस्तों यहाँ पर होता था। अब प्रेजेंट टाइम्स में आप देखोगे बहुत सारे ऐसे एविडेंसेस हैं जो ये बताते हैं कि हमारे जो trade लिंक्स हैं वो हमारे trade लिंक्स थे किसके साथ, अमेरिका एंशिएंट टाइम्स में। ये चीज शो हो रहा है कि हमारे यहां पर trade लिंक्स थे एंशिएंट टाइम्स में। कैसे कैसे? देखो एक वर्ड आप सुनते होगे क्या, कौड़ी। क्या सुनते हो? कौड़ी। जैसे मैंने आपको बताया था ना, वो बोलते हैं एक फूटी कौड़ी नहीं दूंगा तुमको। तो कौड़ी मतलब क्या होता है, हमारा मतलब क्या होता है, पैसे से होता है, एक फूटी कौड़ी नहीं दूंगा। तो जो ये कौड़ीज वर्ड है ये बेसिकली कहां से आता है, कौड़ी से आता है। किससे? कौड़ी से। और अंग्रेजी में बोलेंगे तो सी शेल। अब ये वाले देखो, ये होते थे कौड़ीज, ये देख रहे हो सी शेल्स, इस प्रकार को आपको कौड़ी मिलता था और इसका इस्तेमाल किया जाता था करेंसी के रूप में। कोई सामान का लेन देन होता था, व्यापार होता था, तो trade में इनका इस्तेमाल किया जाता था एज फॉर्म ऑफ करेंसी।
ठीक है ना, करेंसी में ये इस्तेमाल किया जाता था, ठीक है। और ये आया कहां से? ये आया था मालदीव से। सोचो जरा, हम कौड़ी कौड़ी करते रहते हैं, ये वर्ड मालदीव से और चाइना और ईस्ट अफ्रीका की तरफ इस वर्ड का इस्तेमाल किया गया और इस फॉर्म ऑफ करेंसी को यहां पर इस्तेमाल किया गया इन ट्रेड। अब इमेजिन करिए हम लोग उसका आज बैठ के उसका ओरिजिन भी हम लोग नहीं जानते हैं, बट सी द ओरिजिन कहां से आ रहा है, ठीक है। एग्जाम्पल और देखिए कि जो कोस्टल trade होता था, हमारा जो सभ्यता थी हड़प्पा सिविलाइजेशन या फिर इंडस वैली सिविलाइजेशन जिसको हम बोलते हैं, ठीक है, उसका आपको देखिएगा trade किसके साथ, वेस्ट एशिया के साथ। अब देखिए वेस्ट एशिया समझ रहे हैं आप, एशिया और उसका वेस्टर्न पार्ट, राइट। तो उन कंट्रीज के साथ हमारा इंडस वैली सिविलाइजेशन का trade जो है वो होता था एज अर्ली एज 300 BCE। क्लियर है? आई होप यहां तक आपको बात जो है समझ में आ रही होगी कैसे देखो trade हो रहा था एंशिएंट टाइम्स में, कैसे हो रहा था, लोग मूव किए तो क्या क्या मूव किया उनके साथ, क्यों मूव किए, और जर्म्स एंड डिजीज भी मूव किए। और हमारे पास कई सारे लिंक्स भी हैं जो ये शो करेगा कि कैसे आ, हमारा जो trade है वो वेस्ट एशियन कंट्रीज के साथ होता था, जैसे कि इंडस वैली सिविलाइजेशन। एग्जाम्पल बताया, कौड़ी का एक एविडेंस, कौड़ी एक वर्ड ऐसा है जो एविडेंस देता है कि चाइना और ईस्ट अफ्रीका में जो जो मतलब ये वर्ड यूज देखने को मिला कौड़ीज, तो कहां से आया? मलेशिया से trade हो रहा होगा, मलेशिया में कौड़ी जो है वो करेंसी के लिए यूज किया जाता था। अब ये चाइना ईस्ट अफ्रीका इस जगह देखने को मिलेगा तो उसका मतलब क्या देखने को मिल रहा है? ये एविडेंस है कि यहां पर आपको trade यहां इनके साथ होता रहा होगा। अब कनेक्टिंग दी वर्ल्ड, अब देखिए जरा, जब ये फर्स्ट पार्ट पढ़ रहे हैं दोस्त तो हम लोग तीन पोर्शंस में इसको पढ़ेंगे। तीन पोर्शंस में किस प्रकार से वर्ल्ड जो है कनेक्ट हुई, जरा इस डायग्राम को आप लोग यहां पर पहले बना लीजिए, किस तीन पोर्शंस में किस प्रकार से यहां पर वर्ल्ड जो है कनेक्ट होती है। पॉइंट नंबर वन, फर्स्ट, पहला तरीका वर्ल्ड कनेक्ट होने का, लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप कैसे बना। लॉन्ग डिस्टेंस आप समझ रहे हो भाई, रिलेशनशिप आपसे बेहतर कौन समझेगा भाई। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप कैसे यहां पर हुआ? पहला सिल्क रूट के थ्रू, पहला सिल्क रूट के थ्रू, बात समझ में आ रही है, सिल्क रूट के थ्रू। और अब सिल्क रूट की बात करेंगे अगर हम लोग, तो सिल्क रूट से क्या खाली क्या क्या यहां से जा रहा था? अब सिल्क रूट जैसा कि नाम बता रहा है, सिल्क तो इससे जाता ही था, चाइनीज का जो सिल्क था वो वेस्ट बाउंड होता था, यानी कि सिल्क रूट से चाइना से सिल्क जो है वो वेस्ट की तरफ जाया करता था। सिर्फ इतना ही नहीं, चाइनीज की पॉटरी हो गई, टेक्सटाइल हो गया, है ना, खाने के बहुत सारे आइटम इस सिल्क रूट से अपने ईस्ट से वेस्ट की तरफ जाया करते थे, है ना। देखो क्या होता था दोस्तों, नवंबर से लेकर हम बात करेंगे दिसंबर तक, मैं आपको वेस्ट की बात कर रहा हूं, वेस्ट इधर है, ये ईस्ट है, जरा समझना इस चीज को, वेस्ट इधर है, ईस्ट इधर है। अब नवंबर से लेकर दिसंबर तक जो है वेस्ट में पूरी बर्फ बर्फ जमी होती है, आइस, पहले के टाइम मतलब अभी भी होता है, लेकिन आप देखो कि वेस्ट में नवंबर से लेकर फरवरी तक, नॉट दिसंबर, फेब, ये पूरा जो सर्दी का माहौल है नवंबर से लेकर फेब तक ये पूरा फील्ड मतलब covered with ice, ice covering होती है। अब इन लोगों को जो कि हमारे वेस्टर्न नेशंस हैं, यूरोपियन नेशंस हैं, इनको अपना खाना प्रिजर्व करने के लिए चाहिए होता था क्या? स्पाइसेस। क्या चाहिए था? स्पाइसेस। और स्पाइसेस कहाँ मिलते हैं? स्पाइसेस मिलते थे ईस्ट में। जब मैं ईस्ट की बात कर रहा हूं तो मैं चाइना की बात कर रहा हूं, इंडो चाइना ये सब के एरियाज की बात कर रहा हूं। इंडो चाइना मतलब लाओस, कंबोडिया, वियतनाम, ये सब, ठीक है ना। पता नहीं इसको इंडो चाइना क्यों कहते थे भैया, जब लाओस, वियतनाम, कंबोडिया इसमें आता था तो। एनीवे, तो क्या होता था कि नवंबर से फरवरी तक ये एरिया वेस्ट का यूरोपियन नेशंस पूरा आइस से कवर्ड रहता था, और जो ईस्टर्न कंट्रीज थे यहाँ पर मिलता था स्पाइसेस, मसाले। अब खाने को अगर प्रिजर्व करना है तो मसाले जो होते थे वो बड़े अच्छे प्रिजर्वेटिव्स के रूप में काम करते थे। खाने के ऊपर बढ़िया मसाले लगा दो तो खाना प्रिजर्व हो जाता है, ठीक है। तो ये वेस्टर्न नेशंस वाले जो है वो ईस्ट आते थे और ये आते थे थ्रू सिल्क रूट। ये था आपका सिल्क रूट, और बदले में यहां से ले जाते थे क्या? यहां से ले जाते थे आपका मसाले, और हमको इंडियंस को या फिर ईस्टर्न नेशंस को यहां दे जाते थे क्या? Gold and silver. Gold and silver दे जाते थे। तभी तो भाई that is why India became a sink of gold and silver. तभी तो यहां पर इंडिया को सोने की चिड़िया कहा जाने लगा। बहुत रिसोर्सेज थे, मतलब एक तो रीजन ये था कि बहुत रिसोर्सेज थे, नेचुरल रिसोर्सेज बहुत मिलते थे। तो जब व्यापार हुआ इंडिया के साथ तो India turn into a sink of gold and silver, ठीक है ना। तो ये मैंने आपको बताया कि एक तरीका ये था सिल्क रूट, सिल्क जाता था, मसाले जाते थे, चाइनीज पॉटरी है, बहुत सारी चीजें हैं जो ट्रैवल करती थी, यानी लोग जो है लिंक होते थे सिल्क रूट के थ्रू। दूसरा दूसरा कैसे लोग कनेक्ट होते थे? फूड ट्रेवल्स, खाना ट्रैवल करता है, बिल्कुल ट्रैवल करता है साहब, बिल्कुल ट्रैवल करता है। आज देखिए आप लोग, पता चला अभी मैं गया था, पता नहीं लाजपत नगर का एरिया था दिल्ली में, तो वहां पर मैं गया अफगानी बर्गर खाने के लिए। तो फूड ट्रैवल, वो आदमी आके यहाँ पर क्या कर रहा है, अपने यहाँ की जो बर्गर का स्टाइल है वो यहाँ पर लाके दे रहा है। तो फूड इज ट्रैवलिंग, समझ रहे हो। अब पता चला इंडिया में कोई सीख लेगा उसको, फिर उसके बाद वो बेचारा नहीं होगा इतना वेल टू डू, इंडिया में किसी ने सीख लिया, बहुत अच्छा बनाने लग गया, ज़्यादा अच्छा टेस्ट लग गया, कल को उसने कॉपीराइट मार लिया अपना, वो ट्रेडमार्क ले लिया, जो करना हो। तो आप ट्रेस नहीं कर पाओगे कि एक्चुअली उस डिश का ओरिजिन कहाँ हुआ, समझ रहे हो। तो फूड ट्रैवल, और फूड से भी क्या होता है, लोग जो है कनेक्टेड यहां पर फील करते हैं। थर्ड पॉइंट, तीसरा तरीका क्या होता है, कैसे कनेक्शन फील होगा, कैसे लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप आएगा। एक आएगा कॉन्कर, कब्जा लो किसी को, ट्रेड, व्यापार कर लो, एंड डिजीज। तो ये तीन तरीके हैं जो आपके पोर्शन नंबर वन में इस चैप्टर के दिए गए हैं। तो इन तीनों चीज को चलिए यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। वैसे मैंने आपको समझा दिया पूरा, ठीक है, लेकिन फिर भी एक बार इसको डिटेल में यहाँ देख लेते हैं। देखिए जरा, silk route links the world.
अब ये जो आप देख रहे हैं ये आपको यहाँ पर सिल्क रूट दिख रहा है, ठीक है। Silk route is a good example of vibrant pre modern trade and cultural links. अब ये बेस्ट एग्जाम्पल है सिल्क रूट। आपको अगर प्री मॉडर्न trade समझना है, यानी कि मॉडर्न वर्ल्ड से जस्ट थोड़ा पहले जो trade हो रहा था, कैसे हो रहा था वो, और कैसे कल्चरल लिंक्स डेवलप हुए वो, उसके लिए समझने के लिए सिल्क एक बेस्ट एग्जाम्पल है। सिल्क रूट अपने आप में बता रहा है कि जो वेस्ट बाउंड चाइनीज जो सिल्क कार्गोज होते थे वो यहाँ से ट्रैवल करते थे। और इतना ही नहीं, they are known to have existed कब से, जब से क्रिश्चियन एरा था, and thrived almost till the fifteen century. तो ये जो आप देख रहे हो सिल्क रूट, ये फिफ्टीन सेंचुरी तक यहाँ पर यहाँ पर हमको इस रूट्स के थ्रू बिजनेस होते हुए हमको दिख रहा है, ठीक है। बहुत बहुत ही बड़े पैमान, बहुत ही बड़े पैमाने पे ये trade जो है वो होता था। नाउ देखिए, trade and cultural exchange always went hand in hand. अब भाई सीधी बात है, trade व्यापार और कल्चरल एक्सचेंज एक बार एक हाथ मतलब हैंड इन हैंड चलते हैं। कैसे हैंड इन हैंड चलते हैं, समझने वाली बात है, सिंपल सी बात है, कुछ इसमें रॉकेट साइंस नहीं है। बताओ कि मैं एक व्यापारी हूं फॉर एग्जांपल, ठीक है, मैं क्या बेचता हूं, कालीन। अब आप देखोगे टर्की की कालीन बड़ी अच्छी है भाई, वहां पर बहुत शानदार कारपेट्स मिलेंगे। कश्मीर की शॉल्स, कश्मीर के ब्लैंकेट्स बड़े फेमस हैं। तो अगर मैं एज अ व्यापारी ट्रैवल करूंगा एक जगह से दूसरे जगह, तो जाहिर सी बात है जब मैं ट्रैवल करूंगा तो मेरे साथ जो मेरा कल्चर है मैं उसको छोड़ थोड़ी आऊंगा टर्की के अंदर, भाई मैं वहां से आऊंगा तो अपने तरीकों को भी यहाँ फॉलो करूंगा, है ना, ये सब चीजें होंगी। तो trade एंड कल्चरल एक्सचेंजेस जो है वो साथ साथ चलते हैं, है ना। मेरे कल्चर, क्योंकि जिसके साथ मैं trade करूंगा वो मुझे जानेगा, मैं उसको जानूंगा, तो हम दोनों के कल्चरल एक्सचेंजेस भी यहां पर होंगे। और यही हुआ था कि इस तरह का जब trade हुआ तो क्रिश्चियन मिशनरीज जो हैं वो यहाँ पर इंडिया आती हैं। ये मैंने आपको एट्थ क्लास के ncert में पढ़ाया था कैसे क्रिश्चियन मिशनरीज इंडिया पहुंचती हैं। अर्ली मुस्लिम प्रीचर्स ये भी यहाँ पर मूव करते हैं, ठीक है ना। रिलीजन भी देखो मूव कर रहा है, trade तो हो रहा है साथ में रिलीजन मूव कर रहा है। मुस्लिम प्रीचर्स यहाँ पे देखिए Buddhism, it has also emerged from eastern India and spread in several directions through intersecting points on the Silk Route. Silk Route पे जहां जहां ऐसे इंटरसेक्टिंग पॉइंट्स थे, यानी वहां से कहीं और अगर रास्ता निकल रहा है, कहीं और निकल रहा है, तो बुद्धिज्म वहां से इंडिया जो है वो आया, इमर्ज हुआ इंडिया में, ईस्टर्न इंडिया में, ठीक है। तो भाई देखो इस प्रकार से जो पहला पॉइंट है सिल्क रूट के थ्रू बहुत सारी चीजें मूव करी। एक तो चाइनीज जो सिल्क था, है ना, चाइनीज सिल्क का जो कार्गो था वो मूव किया। उसके अलावा देखो हमने देखा trade, कल्चरल एक्सचेंजेस मूव किए, रिलीजन एक जगह से दूसरी जगह मूव किया, लोग कई सारे रिलीजन को जाने, इस तरह की चीजें यहाँ पर मूव करती हैं। फूड ट्रेवल्स की बात करेंगे तो यहाँ पर सिंपली मैं आपको समझा चुका हूँ फूड ट्रेवल हुआ। जैसे कुछ एग्जाम्पल आपको ले लेता हूं। देखिए देखिए यहाँ पर नूडल्स जो थे चाइना के अंदर वो जब पहुंच गए तो वेस्ट में, वेस्टर्न कंट्री, वेस्ट मतलब वेस्टर्न कंट्रीज जब पहुंचे तो वहां पर उसको स्पैगेटी कहने लगे। ये देखिए आप, ये यहाँ इसको स्पैगेटी बोल रहे हैं और यहाँ पर इसको नूडल्स बोल रहे हैं। भाई तब क्या फर्क है, उल्लू बना रहे हैं खाली, बस नाम अलग हो गया, देखो आपके सामने है। तो travellers use to cover long distances for trade. अब मान लो चाइनीज वाले हैं, इनको पसंद है भाई हमको चाउमीन खाएंगे, हर वक्त चाउमीन खाएंगे, जब देखो चाउमीन खाएंगे, तो इन्हें कुछ और पसंद ही नहीं आ रहा है। अब ये भाई साहब अपने साथ क्या करेंगे, ये चाउमीन लेके चल देंगे।
तो जहां दूसरी जगह पहुंचेंगे वहां पर भी खाएंगे तो अगला आदमी के मुंह में पानी आ जाएगा, क्या खा रहे हो भैया? बोले भैया चाउमीन खा रहे हैं, हमको भी खाना है। तो भैया वहां जब बैठे खाने के लिए तब इनको मजा आ गया, इन्होंने इसको अपने हिसाब से बना लिया और वहां जो चाइना में जो नूडल्स था वो यहाँ पर आके स्पैगेटी बन गया। समझ रहे हो आप? ऐसे ही फॉर एग्जाम्पल मैं आपको और भी यहाँ एग्जाम्पल देता हूं, जैसे कि यहाँ पर देखिए मैंने आपको बताया एक एग्जाम्पल दिया पास्ता का, ठीक है, पास्ता का अरब्स जो है वो इसको लेके आए, अरब्स पास्ता, ठीक है, और इसको इंट्रोड्यूस किया था इटली के स्टेट्स में। तब वहां जाके आज आप देखोगे, आज आपको इटालियन पास्ता बड़ा फेमस होगा, अरे इटालियन पास्ता खाएंगे, बट ये कम जान, लोग जानते हैं कि अरब्स में उसकी यहाँ पर स्टार्टिंग हो गई। लेकिन हाँ, that is what I want to say कि ये चीज़ ट्रेस आउट कर रहा कि किसकी शुरुआत कहाँ से हुई, ये बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो food offers many examples of long distance cultural exchange obviously, ठीक है ना। अब देखिए new crops, new crops were introduced by traders and travellers. क्या मतलब हुआ इसका? इसका मतलब ये है कि जब कोई ट्रेडर या कोई ट्रैवलर कहीं मूव किया तो जहां पर वो रहा जाके, जहां पर वो मूव किया वहां उसने अपने क्रॉप्स को इंट्रोड्यूस कर दिया। हमारा मन होता है ये खाने का, तो हम उस चीज की खेती करेंगे जाके। इससे क्या हुआ तो दूसरे कंट्रीज में उस नए क्रॉप्स की इंट्रोडक्शन हो गया। बात क्लियर हो गई कि नहीं हो गई? मैं व्यापारी हूं, मैं खाता हूं बिरयानी, मुझे बिरयानी बड़ी पसंद है और मुझे गौरी डिलाइट चावल से खाने का पसंद है, ठीक है। अब अगर मैं वो खाता हूं तो भाई मैं अगर मैं पहुंच गया, फॉर एग्जांपल मैं पहुंच गया कॉन्गो, अब कॉन्गो में चावल नहीं मिल रहा है, तो भाई मैं क्या करूंगा, गौरी डिलाइट डिलाइट चावल की खेती करूंगा वहां जाके। जब मैं वहां पर खेती करूंगा, क्योंकि चावल बड़े लंबे लंबे होते हैं उसके, जब मैं खेती करूंगा उसकी तो वो चावल हम मिलेंगे तो वहां के लोग भी जान जाएंगे अच्छा ये चावल है। तो नए नए क्रॉप्स देखो इंट्रोड्यूस हो जाते हैं, नए क्रॉप्स मैंने इंट्रोड्यूस कर दिया। मैं ट्रेडर था, लेके गया भाई गौरी डिलाइट तीस किलो चावल एक बोरी बेचेंगे जाके वहां पर, इंडिया में तीन हज़ार का मिल रहा है, हम जाके वहां पर तीस हज़ार का बेच के आएंगे। अच्छा भैया बहुत बढ़िया, खूब पैसा मिलेगा। तो एज मैं ट्रेडर और ट्रैवलर गया, और जब मैं ट्रेडर या ट्रैवलर की तरह गया तो मैंने वहां पर नए क्रॉप्स को इंट्रोड्यूस कर दिया। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? इस प्रकार से यहां पर देखो फूड ट्रैवल कर रहा है, और फूड ट्रैवल की वजह से कल्चरल एक्सचेंज। कैसे हुआ कल्चरल एक्सचेंज? अब भैया उस चावल से बनाई गई परत वाली बिरयानी जो कि बनती कहीं और थी, स्पेशलिटी किसी और सिटी की थी, वो स्पेशलिटी कहीं और पहुंच गई। तो कल्चरल जो चीजें थी वो लाइकनेस, कल्चरल लाइकनेस एक जगह की दूसरे जगह भी पसंद करने लगे लोग। होता ही है। अभी मैं गया था बाली, पता चला वहां पर खिला रहे हैं बटर चिकन, ले भैया वहां खिला रहे हैं बड़ा अच्छा कॉटेज, लिखते हैं कॉटेज पनीर, कॉटेज चीजी पनीर। अरे हिंदी में, हिंदी, इंडिया में बैठ जाओगे होटल के अंदर तो उसको वही बोलेंगे बटर पनीर, समझ रहे हो? तो बस नाम बदल गया। जैसे कि यहाँ पर नूडल्स था, वहां स्पैगेटी हो गया, लग रहा है बड़े अमीर डिश खा रहे हैं, कभी खाई ना हो, खाएंगे वही नूडल्स वाली चीज। तो common food such as potato, आलू, soya, groundnut, maize, tomatoes, chilli, sweet potatoes etcetera are not known by our ancestors. हमारे एंसेस्टर्स इसको नहीं जानते थे। Many of our common foods came from America's original inhabitants. अब देखो कहानी में ट्विस्ट आ गया, एक नए खिलाड़ी की यहां पर एंट्री होती है इस वर्ल्ड में, और वो है अमेरिका।
अमेरिका की जब डिस्कवरी हुई, देखो अमेरिका, एक बात ध्यान रखना कि जो उसका कैरिबियन आइलैंड वाला एरिया है वो बहुत ही रिच है, बहुत ही रिच है, समझना, बहुत रिच एरिया है। अब वहां पर आप देखोगे तो वो जो रिच एरिया है वहां बहुत ज्यादा प्लांटेशंस हैं, तो वहां खेती बाड़ी बड़ी अच्छी होगी, वहां अच्छे अच्छे रिसोर्सेज मिलते हैं। तो जब तक अमेरिका की खोज नहीं हुई थी तब तक उस जगह के जो क्रॉप्स हैं उनको नहीं जानते थे लोग। लेकिन एक बार जब अमेरिका की यहाँ पर खोज हो गई तो उसके बाद अमेरिका में मतलब बोए जाने वाले फसल, क्रॉप्स, उसका इंट्रोडक्शन पूरी वर्ल्ड में हुआ। बहुत सारे ऐसे क्रॉप्स थे जो ओरिजिनली अमेरिका के हैं। लिखा हुआ है many of our common foods came from America's original inhabitants the American Indians. और वो तभी हम इंट्रोड्यूस कर पाए जब अमेरिका की खोज हुई, उससे पहले कोई उसको जानता ही नहीं था। ठीक है, अब sometimes the new crops could make the difference between life and death. अब देखो भैया, कुछ क्रॉप्स ऐसी हो गई जो लोगों के अंदर जो जो मतलब जिंदगी और मौत तक ले आई लोगों को। ये कैसे पॉसिबिलिटी है, ये कैसे पॉसिबिलिटी है कि भैया लाइफ और डेथ तक की बात आ गई कुछ क्रॉप्स की ऐसी, कैसे हुआ अब मैं बताता हूं। आयरलैंड एक कंट्री है, आयरलैंड में लोग जो है आलू के बड़े दीवाने हैं वहां पर, और वहां के लोगों को आलू बड़ा पसंद है। हर बार हर बात पे आलू खाएंगे, सुबह उठेंगे तो आलू खाएंगे, शाम को आलू खाएंगे, है ना, सुबह चाय के साथ भी आलू खाएंगे। एक किलो आलू खाने के बाद उनकी एक आंख खुलती है वहां पर, क्या खाओगे? आलू खाएंगे। भैया कुछ और खा लो, बिरयानी खा लो, नहीं खाएंगे। हक्का नूडल्स खा लो, नहीं खाएंगे। कुछ भी खा लो, नहीं खाएंगे। क्या खाओगे? आलू खाएंगे। आलू हो गए खा खा के एकदम। अब जब उस आलू में बीमारी आ गई, वो आलू बीमारी फैल गई, अब आलू बीमारी फैल गई तो आदमी लोग खा नहीं पा रहे उसको। अब उनकी जिद है भैया हम खाएंगे तो आलू, क्योंकि कुछ और पसंद नहीं आता। तो आलू में बीमारी हो गई जिसकी वजह से लोग आलू नहीं खा पा रहे थे, तो आयरलैंड के लोग जो है वो स्टारवेशन करने लगे, भूखे रहने लग गए, स्टार्व करने लग गए, क्योंकि खाना ही खाएंगे तो आलू खाएंगे वरना कुछ नहीं खाएंगे, जिसकी वजह से वहां के लोग मरने लग गए। और इस बीमारी को जो आलू में फैली उसको हम लोग बोलते हैं आयरिश पोटैटो फेमिन। ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, इसको यहां पर नोट करिएगा, ठीक है ना। तो ये चीज यहां पर आपको एक्सप्लेन करी गई है, इसको आप यहां पर अच्छे से पढ़ सकते हैं कि hundreds of people, thousands of people died of starvation, और वो भी किस लिए? आयरिश पोटैटो फेमिन से ही ये लोग मरते हैं। आई होप ये बात यहां पर आपको क्रिस्टल क्लियर हो गई होगी। आगे आते हैं, लास्ट पार्ट जो बचा है इस फर्स्ट वाले का, that is conquest, disease and trade. अब देखो तीन तरीके बताए गए हैं यहां पर किस तरह से ग्लोबलाइजेशन बढ़ेगा। एक तो है कॉन्क्वेस्ट, कब्जा लिया। हाँ भैया कब्जा लिया कैसे? देखो यहां पर यूरोपियंस हैं, यूरोपियंस हैं यहाँ पर, हाँ सर यूरोपियंस हैं। तो मालिक एक बार यूरोपियन क्या किए, वो यहां से निकले और भैया फिर वो उसके बाद यहां पर Cape of via Good Hope से लेकर वो इंडिया पहुंच गए इस प्रकार से। तो एक बार तो यूरोपियंस इंडिया आ गए और एक बार वही यूरोपियंस देखो अटलांटिक ओशन क्रॉस करके अमेरिका पहुंच गए।
बात समझ में आ रही है? तो इस प्रकार से उन्होंने क्या किया, दोनों पार्ट्स को जान लिया। इधर इंडिया है लेफ्ट साइड पे और एक राइट साइड पे उनके अमेरिका है यूरोपियंस के। दोनों हाथ बाजू फैलाए उन्होंने और अमेरिकन और इंडिया को जकड़ लिया, आ भैया हमारे पास आओ, समझ रहे हो। तो क्या हुआ, European sailors found sea route to Asia, sea route मिल गया एशिया की तरफ via Cape of Good Hope, ठीक है ना। Successfully cross the Western Ocean to America, और एक तरफ उन्होंने वेस्टर्न ओशन क्रॉस करके अमेरिका की खोज का अमेरिका उनको मिल गया। Now Indian subcontinent continent was central to these flows. जो इंडिया का सबकॉन्टिनेंट था वो सेंट्रल था। Entry of Europeans help to expand these flow towards Europe. अब जब यूरोपियंस की एंट्री होती है तो इंडिया की जो चीजें थी वो वेस्टवर्ड्स फ्लो करना शुरू करती हैं। जाहिर सी बात है इंडिया में जो चीजें खोजी गई, जो चीजें इंडिया में थी अभी तक, है ना, वो चीजें अब यहां पर वेस्ट ट्रैवल करना स्टार्ट कर देती हैं, वो चीजें वेस्ट ट्रैवल करना शुरू करती हैं। This is all because of the Britishers. चलिए जानते हैं कैसे होता है, लेकिन पहले आइडिया ऑफ कॉलोनाइजेशन हुआ क्या। जब ब्रिटिश ने कॉलोनाइजेशन किया, जाहिर सी बात है कॉलोनी बना लिया, तो enhance Europe's wealth and finance its trade in Asia. सीधी बात है, आप कॉलोनी बना लिया इंडिया को तो भाई जो भी चीजें इंडिया की बहुत फाइन क्वालिटी की थी वो ब्रिटिश जाने लगी और उनका फायदा होने लग गया, है ना। अब दूसरा चीज देखिए, जैसे कि पोर्चुगीज ने किया, स्पेन ने किया, इन्होंने अमेरिका को अपनी कॉलोनी बना लिया था। लो भैया, जैसे ब्रिटिशर्स ने इंडिया को बनाया, वैसे यहाँ पर देखिए पुर्तगाल ने और स्पेनिश के लोगों ने, स्पेन के लोगों ने अमेरिका कॉलोनी बना लिया। ये एक तरीका था, तो कॉन्क्वेस्ट हो गया, ट्रेड, डिजीज। अब देखो डिजीज से कैसे हुआ, देखो जरा। अब देखो Spanish conquerors didn't used conventional military weapons. कैसे स्पेनिश पीपल ने, पोर्चुगीज पीपल ने अमेरिका को कॉलोनी कैसे बनाया, ये समझो जरा। देखो अमेरिका जो है वो आइसोलेटेड था, अमेरिका को किसी से मतलब ही नहीं, बिरादरी से एकदम अलग, हम एकदम अलग पड़े हुए हैं, हमसे को हमें, हमें दुनियादारी से मतलब ही नहीं। तो अमेरिकन्स जो थे वो आइसोलेटेड थे और वो किसी और तरह की चीजों को जानते ही नहीं, बीमारियों को जानते ही नहीं थे। तो जब यहां से यूरोपियंस में, यूरोप में एक ऐसा टाइम था दोस्त जब वहां बहुत ज्यादा बीमारियां फैली हुई थी, ठीक है। तो हुआ क्या कि यही यूरोपियंस जब अमेरिका पहुंचे कामकाज के लिए कुछ कारणों की वजह से, तो अमेरिकन्स के, के, के अमेरिका, अमेरिका के अंदर ये बीमारी जो थी स्मॉल पॉक्स, उसको यहां पर उन्होंने क्या कर दिया, उस जर्म्स को फैला दिया अमेरिका के अंदर। अब वो बेचारे अमेरिका वाले लोग, उनको इम्यूनिटी थी नहीं, जानते थे नहीं उस बीमारी, वो बीमारी उनके लिए बिरादरी के बाहर की बीमारी थी, उस बीमारी के खिलाफ उन, उस बीमारी के अगेंस्ट उनके पास इम्यूनिटी नहीं थी। डब्ल्यूबीसी उनका उस बीमारी को जानता ही नहीं था, और जब तक डब्ल्यूबीसी जान पाया तब तक आधा अमेरिका उड़ गया था, मतलब नॉट एग्जैक्टली आधा, मैं आपको कहने की बात कर रहा हूं। तो हुआ क्या, स्पेनिश कॉन्करर्स ने किसी मिलिट्री वेपन के थ्रू अमेरिका को यहां पर कॉलोनाइज नहीं किया, कोई मिलिट्री, कोई गन बारूद ये सब इस्तेमाल नहीं किया। क्या किया उन्होंने, दे यूज्ड जर्म्स, और जर्म्स कौन सा था, स्मॉल पॉक्स। तो भैया यहां पर चूंकि अमेरिका वाले लॉन्ग आइसोलेशन में थे, है ना, तो उनकी कोई इम्यूनिटी नहीं थी इस डिजीज के खिलाफ, और इसीलिए यहां पर इसने, इस डिजीज ने बहुत सारे ऐसे यहां पर अमेरिकन को मार दिया, paving the way for the conquest, और इस प्रकार से अमेरिका पे कब्जा हो गया। क्लियर हो गई बात, ठीक है। <clears throat> अब देखिए eighteenth and nineteenth century world, यहां से पार्ट टू शुरू हो गया। लेकिन एक बात ये क्लियर हो गई आप लोगों को कि एटीन सेंचुरी में क्या हुआ, चाइना एंड इंडिया जो है were among the world's richest countries. Eighteen century तक इंडिया और चाइना बहुत अमीर कंट्री थे। सोचो जरा आप, अभी दो सौ साल पुरानी बात है, जस्ट टू हंड्रेड ईयर्स बैक हम लोग वर्ल्ड के रिचेस्ट कंट्रीज में आते थे। क्यों? क्योंकि हमारे पास नेचुरल रिसोर्सेज बहुत ज्यादा थे। और आप इस बात का अंदाजा इसलिए लगा सकते हैं कि कंट्रीज लाइक दीज हमारे हमारे पीछे आए, हमारे कंट्री को कैप्चर करने आए। अगर हमारे पास कुछ नहीं होता तो हम पे कब्जा ही क्यों कर, किया जाता, नहीं करते कब्जा हम पे, है कि नहीं? तो China and India were among the world's richest countries. Fifteen century से China have restricted the overseas contacts and retreated into isolation. अब हुआ क्या कि चाइना ने क्या किया, चाइना ने कहा अपने आप को फिफ्टीन सेंचुरी से उसने आइसोलेट कर लिया, हाथ जोड़ लिए कि हमें दुनिया से कोई मतलब नहीं, हम जा रहे हैं छोड़ के पूरा दुनिया, हम अपना आइसोलेशन अकेले में रहेंगे, मुझे छोड़ दो, मुझे मत परेशान करो। China's reduced role and rising importance of America gradually move the center of world trade westwards. अब क्या हुआ, अभी तक सेंटर ऑफ ट्रेड क्या था, चाइना, इंडिया, ये सब था, क्योंकि यहां पर बहुत सारी चीजें मिलती थी, ठीक है। लेकिन जब से चाइना ने अपने हाथ खींच लिए कि भैया हमसे कोई मतलब नहीं, तो अब जो जो सेंटर ऑफ ट्रेड था अमेरिका की खोज भी हो गई, है ना, इंपॉर्टेंस ऑफ अमेरिका राइज हो गया। भाई देखो वेस्टर्न कंट्रीज ये हैं, ये वेस्ट है, ये अपना इंडिया है, ये अमेरिका अमेरिका है। अब जब यहां पर अपना चाइना इंडिया ने मना कर दिया कि भैया चाइना ने कहा हम हमसे मतलब नहीं, तो अब क्या होगा, अब ये इसकी तरफ ज्यादा टिल्ट हो जाएंगे। तो राइजिंग इंपॉर्टेंस ऑफ अमेरिका और जो इंडिया चाइना का रिड्यूस रोल था, इसकी वजह से जो ट्रेड सेंटर ऑफ ट्रेड था अब वो वेस्टवर्ड चला गया और लंदन जो है वो फाइनेंशियल सेंटर बन गया, वर्ल्ड का फाइनेंशियल सेंटर यहां बन गया। इस तरह से चीजें जो है वो वेस्टवर्ड्स यहां पर मूव करती हैं। Europe now emerged as the centre of the world trade, और अब जो ट्रेडिंग है वो यूरोप से होने लगी, ना कि चाइना इंडिया से। अंटिल नाइनटीन सेंचुरी, अब आप देखिए एक ऐसा माहौल था उन्नीसवीं शताब्दी में, उन्नीसवीं शताब्दी तक कि अमेरिका में बहुत ज्यादा आप देखोगे, अमेरिका में बहुत ज्यादा आपको मिलेगा पॉवर्टी, हंगर बहुत था, बहुत पॉवर्टी थी, बहुत हंगर था, भुखमरी बहुत ज्यादा थी वहां पर, ठीक है। तो ये सब चीजें थी। तो सिटीज भरे पड़े हुए थे, भयानक बीमारियां फैली हुई हैं, सिटीज भरे हुए हैं, लोगों को पैर रखने की जगह नहीं है, रिलीजियस कॉन्फ्लिक्ट्स हो रहे हैं। जो लोग रिलीजियस डिसेंटर्स हैं, रिलीजियस डिसेंटर्स का मतलब जो लोग रिलीजन के खिलाफ यहाँ पर बात कर रहे थे या रिलीजन की बात नहीं मानते थे, तो उनको प्रोसिक्यूट कर दिया जाता था, मतलब उनको एकदम प्रोसिक्यूट कर दिया, समझ में आ रहा है। तो इसलिए क्या हुआ, ऐसे हालातों की वजह से, ये जो हालात हैं वो यूरोप के हालात बताए जा रहे हैं, दिस इज द हालात ऑफ यूरोप।
ऐसे हालात थे यूरोप के अंदर। देख रहे हो क्या हालात, पॉवर्टी, गरीबी, हंगर, भूखमा, भूखे लोग, सिटीज क्राउडेड है, डेडली डिजीज फैली हुई है। भैया ऐसी जगह कौन रहेगा? आए दिन रिलीजियस कॉन्फ्लिक्ट हो रहे हैं, है ना, रिलीजियस डिसेंटर्स को प्रोसिक्यूट कर दिया जा रहा है। तो ऐसी सिनेरियो में यूरोप से बहुत सारे लोग जो हैं वो अमेरिका को चले गए, माइग्रेट कर जाते हैं। Therefore thousands therefore fled Europe for America. Clear हो गया, ये बात क्लियर हो गई। चलिए आगे आ जाइए। अब द नाइनटीन सेंचुरी, ये हमारा पार्ट टू, यहाँ से सेकंड पार्ट जो है दोस्तों वो स्टार्ट होता है ncert का। आई होप फर्स्ट पार्ट यहाँ पर क्रिस्टल क्लियर हो गया। बड़ा इंटरेस्टिंग पार्ट था, किस तरह से देखो आलू की वजह से सिनेरियो चेंज हो जाता है, है ना। जर्म्स एंड डिजीज एक नया एस्पेक्ट आपको history में देखने को मिल रहा है। अभी तक आपने देखा होगा कब्जा किया गया, मार धाड़ से, लड़ाई वड़ाई से, तलवारों चला चला के कब्जा किया गया था, लेकिन ये पहली बार आप देख रहे हैं जहां पर मैंने आपको जर्म्स एंड डिजीज के बारे में बताया, किस प्रकार से जर्म्स एंड डिजीज भी जो है एकदम समझ रहे हो ना दिक्कत कर गई। तो नाइनटीन सेंचुरी की बात कर रहे हैं, 1815 से लेकर 1914 तक की कहानी यहां पर हम लोग डिस्कस करेंगे। काफी इंपॉर्टेंट कहानी है। अब देखो इस फेज में हम क्या डिस्कस करेंगे, इस फेज में देखेंगे कि बहुत सारे economic, political, social, cultural and technological factors थे जिसने क्या किया, जिसने सोसाइटीज को ट्रांसफॉर्म कर दिया और एक्सटर्नल रिलेशंस यानी कंट्रीज के एक दूसरे कंट्रीज के रिलेशंस को चेंज कर दिया। जैसे मैं आपको सिंपल सी बात बताऊं, फॉर एग्जांपल टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स हुए एग्रीकल्चर के अंदर, तो पहले आ, पहले लोगों की इतनी डिमांड नहीं थी, है ना। जब लोगों की डिमांड बनी तो टेक्नोलॉजी आ गई, टेक्नोलॉजी आ गई तो चीज़ें ज़्यादा प्रोड्यूस होने लगी, ज़्यादा डिमांड हो गई, समझ रहे हो। इस प्रकार के चेंजेस यहाँ पर हुए, अभी समझ में आएगा, देखो जरा क्या होता है। तो बहुत सारे फैक्टर्स थे, चाहे इकोनॉमिक हो, चाहे पॉलिटिकल, चाहे सोशल हो, चाहे कल्चरल, चाहे टेक्नोलॉजी हो, कई सारे फैक्टर्स थे जिसने दूसरे कंट्रीज के साथ एक्सटर्नल फैक्टर्स, एक्सटर्नल रिलेशंस जो है वो यहाँ पर चेंज किए। अब जब ये सब फैक्टर्स आए तो तीन प्रकार के मूवमेंट्स जो है इस पीरियड के दौरान तीन प्रकार के मूवमेंट्स देखने को मिले। क्या? एक हुआ फ्लो ऑफ trade, एक हुआ फ्लो ऑफ लेबर, एक हुआ flow of capital, movement of capital. तीन तरह के यहां पर मूवमेंट फ्लो देखने को मिले। फ्लो मतलब मूवमेंट ऑफ, ठीक है ना, मूवमेंट अंग्रेजी लिख दी बस उन्होंने। अब देखो trade हुआ, trade एक जगह से दूसरे जगह, क्योंकि देखो वर्ल्ड ग्लोबल हो रही थी तो ट्रेडिंग यहां पर शुरू हुई एक कंट्री से दूसरे कंट्री। लेबर मूवमेंट हुआ, अब जब trade होगा तो ऑब्वियस सी बात है trade खाली अकेले थोड़ी, ऐसा थोड़ी कुर्सी अपने आप चल जाएगी भाई, कुर्सी को ले जाने वाले लोग भी चाहिए, गुड्स को ले जाने वाले लोग भी चाहिए। तो लेबर उसको जब लोग बनाएंगे तो लेबर मूवमेंट भी हुआ। जैसे फॉर एग्जांपल एक हमने ट्रायंगुलर स्लेव trade होती थी, मैं आपको जस्ट उसके बारे में एक जस्ट ब्रीफ आइडिया देता हूं कि कैसे फ्लो ऑफ लेबर होता है, मैं आपको बताता हूं। देखो ये यहां पर मान लीजिए फॉर एग्जांपल आपका अमेरिका है, ये आपका मान लीजिए फॉर एग्जांपल यूरोप है, ये आपका मान लीजिए फॉर एग्जांपल अफ्रीका है। तो होता था क्या था कि यूरोप में यूरोप सेंटर ऑफ trade हो गया था, है ना, वहां सब चीजें फिनिश गुड्स गुड्स बनते थे, फाइनेंशियल सेंटर बन गया था। तो भैया यहां पर मिलते थे आपके रिसोर्सेज, ये आपका रिसोर्सेज का एरिया, ये पूरा रिसोर्स बहुत मिलेगा। यूरोप वालों के पास कैपिटल बहुत ज्यादा है, पैसा बहुत बढ़िया है, फाइनेंशियल सेंटर, लेकिन यहाँ से ये काम करना यहाँ पर जाते नहीं थे, आलसी होते थे। तो ये क्या करते थे, ये जाते थे पहले अफ्रीका, अफ्रीका से उठा, उठाते थे ये स्लेव्स, समझना ना, अफ्रीका को उठाते थे स्लेव्स, और इन स्लेव्स को पैक करके एकदम डब्बे के अंदर भेज देते थे कहाँ पर, अमेरिका। यहाँ पर ये स्लेव्स इन प्लांटेशंस में काम करते थे, यहाँ पर खेतीबाड़ी करते थे, यहाँ पर रिसोर्सेज को प्रोड्यूस करते थे, और फिर यही रिसोर्सेज रॉ मटेरियल के फॉर्म में पहुँच जाते थे यूरोप, और यूरोप में यहाँ पर फाइनल गुड्स बनता था। तो ये आपकी ट्रायंगुलर स्लेव ट्रेड यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है। समझ में आया कि नहीं आया? समझ में आया कि नहीं आया? तो देखो किस प्रकार से फ्लो ऑफ लेबर हुआ, यहाँ से लेबर यहाँ पहुँची, है ना, कैसे यहाँ trade हो रहा है ये भी आपको समझ में आ रहा है, कैसे कैपिटल मूव कर रहा है वो भी आपको समझ में आ रहा है। तो ये ट्रायंगुलर स्लेव ट्रेड थी जो एक टाइम पे हो रही थी, ट्रायंगुलर स्लेव ट्रेड, इसको ट्रायंगुलर स्लेव ट्रेड कहा जाता है। नीचे से ऊपर पढ़ लेना ऐसे, जस्ट समझाने के लिए, ये अभी इस जगह चैप्टर में नहीं है, आगे आएगी बाद में, लेकिन अभी इस जगह चैप्टर में नहीं है, लेकिन सिर्फ समझाने के लिए मैंने आपको यहाँ पर ये बताया। तो उस वक्त का पीरियड था 1815 से 1914, वर्ल्ड वॉर से ठीक पहले का, जब तीन प्रकार के मूवमेंट्स यहाँ पर देखने को मिलते हैं। वो movement flow of trade, flow of labour और फ्लो ऑफ पीपल की तरह होता है, है ना। तो लोग माइग्रेट करते हैं in search of employment, right, capital for short term और लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट्स, लोग इन्वेस्ट करते हैं, है ना। लोग, ये तो मैंने खाली बताया तरीका, लेकिन यहाँ पर जो मूवमेंट हुआ वो मूवमेंट आप समझ सकते हैं कि भैया अगर हमें किसी और कंट्री में इंडस्ट्री सेटअप हो रही है तो वहां पर पैसे इन्वेस्ट कर देते थे लोग, शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म ये सब चीजें यहाँ पर होती थी। क्लियर है? चलिए अब देखिए, a world economy takes shape. अब देखो जरा यहाँ पर इसको समझने की जरूरत है, फिर से बहुत सिंपल चीज है, कोई ज्यादा चीजें यहाँ पर नहीं है। देखो जरा क्या है कि ट्रेडिशनली क्या होता था, countries like to be self sufficient in food. लोगों को, कंट्रीज को पसंद था कि हम सेल्फ सफिशिएंट रहें, फूड में हमारी एकदम सेल्फ सफिशिएंसी हो, जितना हमारे कंट्री में रिक्वायरमेंट है हम उतना प्रोड्यूस कर रहे हो। नाइनटीन सेंचुरी में अगर हम कभी कहेंगे सेल्फ सफिशिएंसी, तो सेल्फ सफिशिएंसी का मतलब बहुत ही खराब माना जाता था, वो एक तरह से बिलो लिविंग स्टैंडर्ड्स था। ऐसा नहीं होना चाहिए सेल्फ सफिशिएंसी खाली हम इतना ही अनाज हमारे पास हो। नाइनटीन सेंचुरी के ब्रिटेन में सेल्फ सफिशिएंसी इन फूड मतलब lower living standards and social conflicts बहुत है। अगर आप खाली सेल्फ, अगर आप खाली सफिशिएंट मतलब इतना प्रोड्यूस कर पा रहे हैं कि आप खा पा रहे हैं, तो ये कॉन्फ्लिक्ट करेगा ही करेगा। Why so, why was this so? अब ऐसा क्यों होता था जरा समझते हैं इस चीज को। देखो हुआ क्या कि पॉपुलेशन बढ़ने लग गई थी, पॉपुलेशन ग्रोथ बढ़ने लग गई थी। अब आप बताओ अगर पॉपुलेशन बढ़ेगी तो जाहिर सी बात है फूड की डिमांड भी बढ़ जाएगी। तो फूड डिमांड यहां पर क्या हो गया, फूड डिमांड इंक्रीज हो गई। जब खाने की अनाज की डिमांड इंक्रीज हो गई तो इससे क्या होता है, जब डिमांड बढ़ती है तो क्या होता है भाई, जाहिर सी बात है डिमांड किसी भी चीज का प्राइसेस को हाई कर देती है, सिंपल इकोनॉमिक्स है। तो यहां पर क्या हुआ, फूड ग्रेन के प्राइसेस जो है वो इंक्रीज हो गए, है ना। Demand push, demand pull inflation जो होता है ना, डिमांड एग्जैक्टली हाँ राइट। तो जो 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 महंगाई बढ़ रही है डिमांड के बढ़ने से, ठीक है ना, जो महँगाई बढ़ रही है डिमांड के बढ़ने से, तो यहाँ पर क्या हुआ, फूड ग्रेन के प्राइसेस क्या हो गए, इंक्रीज हो गए। जब अनाज के प्राइसेस यहाँ पर इंक्रीज हो गए तो जो लैंडेड ग्रुप्स थे, यानी जिनके पास जमीनें थी, उन्होंने सरकार पर प्रेशर किया कि भैया आप बाहर से अनाज को इंपोर्ट नहीं करेंगे। इससे क्या होगा, समझना क्या हुआ, क्या बोल रहा हूं मैं, मैं ये बोल रहा हूं कि भाई जब प्राइसेस बढ़ रहे हैं यहां पर तो क्या हुआ, फायदा किसको हो रहा है, इन लैंडेड ग्रुप्स को ज्यादा पैसा मिल रहा है ना, चीजें महँगी बिक रही हैं। तो इन लैंडेड ग्रुप से सरकार से बोला कि आप बाहर से इंपोर्ट्स को बैन लगाइए। इसके लिए सरकार ने क्या किया, कॉर्न लॉस को पास किया। गवर्नमेंट इंट्रोड्यूस कॉर्न लॉस। और ये कॉर्न लॉस क्या थे, रिस्ट्रिक्ट कर रहे थे इंपोर्ट ऑफ कॉर्न। कॉर्न का इंपोर्ट, कॉर्न का इंपोर्ट बाहर देशों से नहीं हो सकता था, अपने ही देश में हो सकता था। इससे क्या हो रहा था कि अपने देश में हो तो रहा था प्रोडक्शन, लेकिन ये इतना ज्यादा प्रोडक्शन नहीं हो पा रहा था कि लोगों की डिमांड मीट हो पाए। इसीलिए डिमांड मीट नहीं होती थी, डिमांड हाई रहती थी हमेशा, जिसकी वजह से प्राइसेस भी हाई रहते थे और इन लोगों को फायदा होता था। लेकिन एक तरीके से देखा जाए तो लोगों को नुकसान हो रहा है, लोगों को महँगाई झेलनी पड़ रही है। तो हुआ क्या कि फूड ग्रेन प्राइसेस इंक्रीज तो हो रहे थे more due to high population, लेकिन इसका क्या देखने को मिला कि जो अब जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे और जो अर्बन ड्वेलर्स थे, यानी शहर में रहने वाले अर्बन ड्वेलर्स, इंडस्ट्रियलिस्ट, इन्होंने फोर्स किया सरकार को कि भैया इन कॉर्न लॉस को एबॉलिश करिए। ये क्या तरीका है कि आप, आप, आप कह रहे हो कि कॉर्न को इंपोर्ट नहीं कर सकते? अरे कॉर्न अगर इंपोर्ट कर रहे हैं तो इंपोर्ट सस्ता हो रहा है, हम अपने कंट्री में जो प्रोड्यूस कर रहे हैं वो महँगा पड़ रहा है। कंट्री में प्रोड्यूस कर रहे हैं तो कोई चीज हमको सौ रुपए की पड़ रही है, सौ रुपए की, और हम वही चीज अगर इंपोर्ट कर रहे हैं, ये ताज्जुब की बात है। हाँ पता ऐसा हो रहा था क्योंकि हमारे कंट्रीज में होता है ना भाई, मान लीजिए ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं है, हम प्रोड्यूस करेंगे, हम मैन्युअली प्रोड्यूस कर रहे हैं तो बहुत महँगी कॉस्ट पड़ रही है, कोई चीज मशीन से हो रही है तो जल्दी हो रही होगी। तो हम अगर इंपोर्ट करेंगे तो इंपोर्ट सस्ता पड़ रहा था, मान लीजिए इंपोर्ट पड़ेगा अस्सी रुपए का, खुद हम प्रोड्यूस कर रहे हैं पड़ेगा सौ रुपए का, तो जाहिर सी बात है ना। तो इंडस्ट्रियलिस्ट और ये जो अर्बन ड्वेलर्स थे कहने लगे कि भैया क्यों जबरदस्ती बैन लगा के रखे हुए हो, क्यों कॉर्न लॉस लगाए हुए हैं? तो इन लोगों ने फोर्सफुली इन कॉर्न लॉस को एबॉलिश करवा दिया कि हटवाओ उसको। जब वो कॉर्न लॉस हट गए तो क्या मतलब हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि बाहर से अब कॉर्न्स को इंपोर्ट किया जा सकता था, और जब बाहर से कॉर्न इंपोर्ट होने लगे तो उन कॉर्न्स का जो अभी तक प्राइस बहुत ज्यादा था वो प्राइस कम हो गया। जब प्राइस कम हो जाएगा तो अब ज्यादा लोग जो हैं वो कॉर्न्स की डिमांड कर सकते हैं, क्योंकि अब वो सस्ता है, ज्यादा लोग उसे खा सकते हैं। जब ज्यादा डिमांड बढ़ जाएगी तो और इंपोर्ट होंगे। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रहा है? वही चीज यहां लिखा हुआ है, food could be imported into Britain more cheaply than it could be produced within the country. Effect क्या हुआ इस एबॉलिशन ऑफ कॉर्न लॉस का? पहला इफेक्ट यही था कि फूड जो है वो सस्ता, हम चीपली जो है फूड को क्या कर सकते थे, इंपोर्ट कर सकते थे। सस्ता इंपोर्ट हो रहा है, हम जितना में प्रोड्यूस नहीं कर रहे हैं उसे सस्ते में इंपोर्ट कर रहे हैं। British agriculture unable to compete with the imports, और ब्रिटिश का जो एग्रीकल्चर था जो खुद कंट्री बना रहे थे वो कंपीट नहीं कर पाया।
मतलब लगा अरे ये तो बेकार की, मतलब बेकार हो गया मामला, हम सौ रुपए में हम बना रहे हैं लेकिन अस्सी में इंपोर्ट हो रहा है, तो क्या फायदा भाई। आदमी जाहिर सी बात है इनसे लेगा जो अस्सी में बेचेगा, तो सौ वाले को मतलब नहीं रह गया। ये लैंड जो लैंड ग्रुप्स थे, लैंड ओनर्स थे, उनका कोई मतलब नहीं रह गया प्रोडक्शन करने का। तो उन लोगों ने जमीनों को खाली छोड़ दिया कि भैया कोई फायदा थोड़ी है, सौ रुपये में हम बेच पाएंगे, हमारी लागत ही इतनी बन रही है तो हम सस्ता बेच नहीं सकते, इंपोर्ट सस्ते का हो रहा था। तो ऐसे में इन लोगों ने क्या किया, vast areas of land were left uncultivated, उन एरियाज को अनकल्टिवेटेड छोड़ दिया, छोड़ दिया उन एरियाज को। तो thousands of men and women were thrown out of work. जाहिर सी बात है जो अभी तक लोग इन आ, इसमें काम कर रहे थे, प्रोडक्शन कर रहे थे या फिर उनके साथ खेती बाड़ी कर रहे थे, वो अब उनको यहाँ पर जमीनें छोड़ दी तो उनको वह काम से निकाल दिया, ठीक है ना। माइग्रेशन टुवर्ड्स सिटीज और ओवरसीज शुरू हो गया और ये एक रीजन बन गया यहाँ पर जो लोग काम कर रहे थे अभी तक ब्रिटेन के अंदर, अब वो माइग्रेट करने लगे। क्यों? क्योंकि वहां पर अब काम ही नहीं बचा था लोगों के पास, तो लोग जो है वो माइग्रेट करने लग जाते हैं। अब क्या होता है, जब जाहिर सी बात है हम चीजों को इंपोर्ट कर रहे हैं, सस्ता इंपोर्ट कर रहे हैं, तो फूड प्राइसेस क्या हो जाते हैं, गिर जाते हैं। फूड प्राइसेस गिरने से क्या हुआ, कंजम्पशन ब्रिटेन में जैसे मैंने आपको कहा कंजम्पशन बढ़ जाएगा। भाई अभी तक कोई चीज सौ रुपए की थी, लोग नहीं अफोर्ड कर पा रहे हैं, अब कोई चीज साठ रुपए की है इंपोर्ट करने के बाद भी, तो लोग अफोर्ड कर पा रहे हैं, लोग साठ रुपए दे पा रहे हैं। तो क्या होगा, ज्यादा लोग कंजम कंज्यूम कर रहे हैं अनाज को जो बाहर से आ रहा है, तो ब्रिटिश में जो ब्रिटेन में है वो डिमांड जो है कंजम्पशन की जो है वो बढ़ गई, ठीक है ना। Faster industrial growth in Britain also led to higher incomes. अब जरा समझिए क्या हुआ, फास्टर इंडस्ट्रियल ग्रोथ हो गई in Britain also led to higher incomes. Higher incomes यहां पर होने लगी। अब सीधी बात है ना, ये भी कनेक्टेड फैक्ट है, ज्यादा तेजी से इंडस्ट्रियल ग्रोथ यानी कि ज्यादा इंडस्ट्रीज, ज्यादा इंडस्ट्रीज क्या हुआ, लेड टू हायर इनकम। भाई ज्यादा इंडस्ट्रीज, लोग काम कर रहे हैं, लोग ज्यादा प्रोडक्शन हो रहा है क्योंकि डिमांड है ना, सिंपल सी कॉन्सेप्ट है ना कि भाई देखो अगर किसी चीज की डिमांड है तो जाहिर सी बात है उसका हमें क्या करना पड़ेगा, प्रोडक्शन ही बढ़ाना पड़ेगा, हमको उसका प्रोडक्शन बढ़ाना पड़ेगा, जितना डिमांड उतना प्रोडक्शन बढ़ाना पड़ेगा, है कि नहीं। और प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए क्या होगा, हमको ज्यादा एम्प्लॉयमेंट देनी पड़ेगी, ज्यादा लोग चाहिए होंगे तब ज्यादा प्रोड्यूस हो सकता है, तो एम्प्लॉयमेंट नहीं बढ़ता है फिर इस चीज से। यही चीज यहां पर हो रही थी, फास्टर इंडस्ट्रियल ग्रोथ की वजह से हायर इनकम्स हो रही थी। जब लोगों की इनकम ज्यादा हो जाएगी, एम्प्लॉयमेंट मिलेगा और उनकी इनकम ज्यादा हो जाएगी, सोचो जरा उनकी इनकम बढ़ गई तो फिर वो ज्यादा डिमांड करेंगे। अरे भैया पैसा होगा तब तो डिमांड करेंगे ना, तो लोगों का पैसा आने लग गया था, जब पैसा आ रहा है तो लोगों की डिमांड बढ़ रही है, और डिमांड हुई और प्रोडक्शन बढ़ा, और प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए और लोगों को एम्प्लॉयमेंट दी गई, और एम्प्लॉयमेंट हुई तो लोगों की और इनकम बढ़ी और डिमांड बढ़ गई। ये ब्रिटेन में बढ़ने लगा था। अब देखो <laughs> ये समझ में समझ में आ रहा है तक तो हुआ क्या कि हायर इनकम्स की वजह से, फास्टर इंडस्ट्रियल ग्रोथ की वजह से इनकम्स बढ़ने लग गई, देयरफॉर मोर फूड इंपोर्ट्स, और फूड इंपोर्ट किया गया काहे के लिए, ब्रिटेन की पूर्ति करने के लिए, ब्रिटेन की डिमांड्स को फुलफिल करने के लिए और ज्यादा यहां पर क्या किया गया, फूड को इंपोर्ट किया गया। अब ऐसा हो गया कि भैया इतनी डिमांड हो गई ब्रिटेन के अंदर फूड की कि वो भी फुलफिल नहीं हो पा रही। तो अब दूसरे दूसरे कंट्रीज, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, इन सब जगह भी प्रोडक्शन स्टार्ट हो गया। क्यों? क्योंकि इनको दिखा कि ब्रिटेन में क्या है, डिमांड है, और हम अगर प्रोड्यूस करेंगे अमेरिका वाले, ऑस्ट्रेलिया वाले, तो हमारा सामान बिकेगा। तो यहां पर यही हुआ कि around the world, eastern Europe, Russia, America, Australia, यहां पर लैंड्स को क्लियर किया गया और इस जगह पे फूड प्रोडक्शन यहां पर क्या किया गया, एक्सपैंड किया गया, ताकि हम ब्रिटिश की डिमांड्स को यहां पर मीट कर पाएं। और ब्रिटिश की डिमांड्स को जो मीट करेंगे हमारा सामान बिकेगा, हमको फायदा होगा। तो अब जो अनाज अभी बगल के गांव से आ रहा था, अब वो बगल के गांव से नहीं आ रहा था, वो बहुत डिस्टेंट लैंड से आ रहा था। ब्रिटेन का खाना ऑस्ट्रेलिया तक से आ रहा था, ब्रिटेन, ब्रिटेन का खाना, अनाज जो है ब्रिटेन का जो इंपोर्ट कर रहे थे वो अमेरिका से आ रहा था, ऑस्ट्रेलिया से आ रहा था, रशिया से आ रहा था। भाई अभी तक तो ऐसा नहीं था, अभी तक तो बगल के गांव से आ जाता था, लेकिन अब ऐसा नहीं था। क्लियर हो रही कहानी? बहुत सिंपल चीजें चल रही हैं, फॉलो करते रहो कहानी को। But mere clearing of land was not enough. अब ऐसा नहीं था कि खाली हम अगर लैंड क्लियर कर देंगे तो काम चल जाएगा। मान लीजिए रशिया में है, अब रशिया में प्रोडक्शन हो रहा है, लेकिन रशिया में अगर हमने खाली लैंड क्लियर कर दिया है ना, लैंड क्लियर किया, एलसी लैंड क्लियर, अब लैंड क्लियर करने से क्या होगा, एग्रीकल्चर वहां पर क्या होगा, बढ़ जाएगा, प्रोडक्शन बढ़ेगा। अब खाली ज्यादा प्रोड्यूस करने से काम चल जाएगा क्या? हाँ भैया एक लाख क्विंटल बना के बैठ गए, अब एक लाख क्विंटल तुम प्रोड्यूस कर तो चुके हो, लेकिन क्या खाली काम इससे हो जाएगा? नहीं होगा। क्यों? क्योंकि मालिक रशिया से वो सामान जो है आना भी तो है ब्रिटेन, तो कैसे लेके आओगे? रेलवेज के थ्रू। कम्युनिकेशन सिस्टम डेवलप करने की जरूरत है, ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम डेवलप करने की जरूरत पड़ गई, और यही यहां पर होता है। क्या? Railways were needed to link the agriculture regions to the ports. समझे कि नहीं समझे? अब ऑस्ट्रेलिया से कोई सामान आना है, ऑस्ट्रेलिया यहां पर है, ब्रिटेन यहां पर है, कैसे आएगा भाई? यहां से पहले ट्रेन यहां से लेकर यहां लेके आएगी, फिर यहां पोर्ट पे आएगा, फिर पोर्ट में तैरता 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 वो यहां पहुंच जाएगा। कहने वाली बात है, समझा रहा हूं खाली, समझ समझ में आ रही है कहानी? क्लियर हो रही है कि नहीं हो रही है? तो railways were needed to link the agriculture regions to the ports. New harbours had to be built. अब जाहिर सी बात है, trade हो रहा है तो हार्बर बिल्ड करने पड़ेंगे। Capital flowed from the financial centre such as London. London जो है वो फाइनेंशियल सेंटर मैंने आपको बताया बन गया था, और वहां से क्या हुआ, कैपिटल फ्लोड, यानी कि वहां पर capital flowed from financial centres, यानी अब लंदन से चीजें जो है फाइनल गुड्स बन के दूसरे दूसरे कंट्रीज जा रही हैं, रॉ मटेरियल आ रहा है इधर उधर से और बन के दूसरे कंट्रीज जाने लगा। लो भैया, मतलब जो चीज इनकमिंग थी अभी तक ब्रिटेन जो इंपोर्ट कर रहा था, एक्सपोर्ट हो रही चीजें आ रही हैं कंट्री के अंदर, है ना, ब्रिटेन क्या कर रहा है, इंपोर्ट कर रहा है, अब लंदन जो है फाइनेंशियल सेंटर बन गया। ठीक है, the demand for labour in places where labour was in short supply as in America and Australia led to more migration. अब ज्यादा डिमांड हो गई यहां पर इन जगह पे, इसकी अमेरिका में ऑस्ट्रेलिया में, तो ज्यादा लोग माइग्रेट करने लग गए, माइग्रेशन भी हुआ है ना।
एग्जाम्पल के लिए डेटा बता, एक डेटा बता रहा हूं। डेटा ये कह रहा है कि 1820 से लेकर 1914 तक जो अभी हम लोग पढ़ रहे हैं, जिस जिस फील्ड को, जिस टाइम पीरियड को, इसमें आप देखिए world trade is estimated to have multiplied 25 से 40 टाइम्स। जिस टाइम पीरियड को अभी हम पढ़ रहे हैं उसमें इतना ज्यादा यहां पर क्या हुआ, वर्ल्ड trade बढ़ गया। Nearly 60% of this trade comprised primary products. लगभग सात सिक्सटी परसेंट ये जो trade हो रहा है उसमें 60% प्राइमरी प्रोडक्ट, जितना भी trade हुआ वर्ल्ड trade जो बढ़ा यहाँ पर, उसमें से 60% प्राइमरी प्रोडक्ट्स था। प्राइमरी प्रोडक्ट्स यहाँ मतलब एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स थे, गेहूं था, कॉटन था, मिनरल्स थे जैसे कोल था, इन सब का यहाँ पर trade हो रहा था, है ना। तो जो भी trade बढ़ा उसका 60% ज्यादातर गेहूं था, है ना। क्या था, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स थे जैसे गेहूं था, कॉटन था, मिनरल्स थे जैसे कोल था, इन सब का हो रहा था। अब सोचो ये रॉ मटेरियल्स हैं, जाहिर सी बात है गेहूं होगा तो गेहूं कच्चा थोड़ी चबा ले जाओगे, तो रॉ मटेरियल्स का जो trade बढ़ा वो रॉ मटेरियल्स का बढ़ा। समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है? चलिए आगे देखिए, रोल ऑफ टेक्नोलॉजी। अब टेक्नोलॉजी ने क्या रोल इंपॉर्टेंट प्ले किया, बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है, बहुत इंटरेस्टिंग। देखो टेक्नोलॉजी इन्वेंशंस हुए तो हमारे रेलवेज का एक्सपेंशन हुआ, रेलवेज नए नए बन गए, स्टीम शिप्स बनाए गए, जो नए नए हार्बर्स बनाए गए और जो पुराने हार्बर्स थे उनको और बड़ा किया गया, टेलीग्राफ सर्विसेज यहाँ पर बनाई गई, है ना, टेलीग्राफ सर्विसेज यहाँ पर बनाई गई। तो टेक्नोलॉजिकल एडवांसेस की वजह से बहुत सारी चीजें जो हैं वो बेटर होने लग गई, ठीक है ना। Technological advances were result of, कैसे हुए टेक्नोलॉजिकल एडवांसेस, इसका क्या क्या रीजन था, सोशल फैक्टर्स थे, पॉलिटिकल फैक्टर्स थे, इकोनॉमिक फैक्टर्स थे, इन सारे रीजंस की वजह से टेक्नोलॉजिकल एडवांसेस हुए। अब सीधी बात है ना, बताया मैंने आपको, पॉलिटिकल फैक्टर्स है ना, कंट्रीज में पावर गेम था, तो जो ज़्यादा बेटर टेक्नोलॉजी इसके पास थी वो ज़्यादा पावरफुल हो जाएगा, है ना। इकोनॉमिक फैक्टर्स था, इकोनॉमी बेटर करने के लिए, है ना, ये सब चीज़ें हुई। एग्जाम्पल देखिए यहाँ पर बताया कोलोनाइजेशन। अब कोलोनाइजेशन क्या है, ये आपका पॉलिटिकल फैक्टर है। Stimulated new investments and improvements in transport. अब अगर मान लीजिए ब्रिटेन ने इंडिया को अपना कॉलोनी बनाया तो इंडिया के अंदर नए नए इन्वेस्टमेंट्स हुए, इंडिया के अंदर रेलवे शुरू हुआ, इंडिया के अंदर नई नई चीज टेक्नोलॉजीज आई, आई कि नहीं आई, तो कॉलोनाइजेशन हुआ, है ना। Political factor, colonisation, economic factor भी है, सोशल, हर सारे कॉलोनाइजेशन के साथ social factors, political factor, economic factor सब जुड़ गए, है ना, है कि नहीं भाई। सोशल फैक्टर सोसाइटी में हमारे इंडिया के अंदर बहुत सारी चीजें चेंजेस करी गई थी, कोलोनाइजेशन के थ्रू हुई थी। सती मैरिज, सती प्रैक्टिस को खत्म किया गया, चाइल्ड री मैरिज, चाइल्ड मैरिज को बंद किया गया, है ना, री मैरिज को स्टार्ट किया गया। तो क्या है, सोशल फैक्टर्स, है ना, कल्चरल फैक्टर्स, पॉलिटिकल फैक्टर्स हो गए, हम पे कब्जा किया गया, इकोनॉमिक फैक्टर्स, हमारी इकोनॉमी, तो कोलोनाइजेशन से हर चीज कनेक्टेड है। तो ये एग्जाम्पल यहाँ पर दिया कि कोलोनाइजेशन की वजह से बहुत सारा चेंजेस यहाँ पर इंप्रूव हो गया। Now trade and meat earlier. अब देखो ये स्लाइड मैं आपको समझा दे रहा हूं दोस्त, एक बार समझ लेना सिंपली, फिर उसको पढ़ना समझ में आ जाएगा, ज्यादा कुछ नहीं है, इतना मैं पढ़ूंगा नहीं, देखो है ना, ये आपके लिए है, बस समझ लेना क्या हुआ। देखो हुआ ये कि ये मान लो क्या है, ये आपका हो गया अमेरिका, समझना बात को, ये हो गया अमेरिका, क्लियर है? अमेरिका और इसके बीच में बहुत बड़ा समुंदर है, हाँ है सर। और यहाँ पर आपने लिख लिया यूरोप, ठीक है ना, यहाँ पर लिख लिया आपने यूरोप, ब्रिटेन, ठीक है। अब क्या होता था कि यूरोप में बहुत ज़्यादा, मैंने क्या बताया कि महंगाई थी, या फिर हम कह सकते हैं अमीरी गरीबी बहुत डिफरेंसेस बहुत ज़्यादा थे, अमीर बहुत थे, गरीब बहुत थे। तो जो अमीर लोग थे वही यहाँ पर मीट खा पाते थे, गरीब लोग इतना मीट अफोर्ड नहीं कर सकते थे। उनकी डाइट जो थी, फूड डाइट बहुत ही सिंपल होती थी, बहुत वैरायटी नहीं होता था उसमें। क्यों? क्योंकि वजह ऐसे मीट है वो नहीं खा सकते। तो होता क्या था कि अमेरिका से दोस्तों क्या किया जाता था, अमेरिका से यहाँ पर जो जानवर थे वो यूरोप भेजे जाते थे शिप में रख के, कंटेनर्स में। अब होता क्या था कि भाई जिंदा जानवर है तो जाहिर सी बात है ज्यादा जगह लेगा शिप के अंदर। सीधी सी कोई सिंपल सिंपल बात है, कोई मतलब ऐसा नहीं कि हम बहुत हैवी चीजें, सिंपल बात है। अब सोचो जरा, एक जानवर आप शिप पे लोड करोगे सौ जानवरों को, तो जिंदा जानवर है। अब वो जिंदा जानवर जाहिर सी बात है ज्यादा कॉस्ट बियर भाई लगेगी। क्यों? क्योंकि आपको उस जानवर के साथ, क्योंकि कई सारे दिन लगने हैं यहाँ से वहाँ पहुंचने में, तो आपको उस जानवर के साथ अनाज रखना पड़ेगा, उसके खाने के लिए सामान रखना पड़ेगा, तो आपके खर्चे बढ़ गए। तो जो जानवर यहाँ से शुरू हुआ था, है ना, वो जब जानवर यहाँ पहुंचा तो यूरोप में उसकी जो कॉस्ट है उस जानवर की, यहाँ पर जाके उसको स्लॉटर किया गया। अब यहाँ से यहाँ आने में ही वो जानवर महंगा हो गया, वो मीट महंगा हो गया, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक अलाइव लेके आए, लाइव लाइव जानवर को लेके आए जिंदा। अब लाइव जानवर लेके आओगे भाई, ज्यादा सीधी बात है, तुम लेके चढ़े थे यहाँ से कितने, मान लो तुम लेके चढ़े थे यहाँ से पांच हजार जानवर, फाइव थाउजेंड। अब रास्ते भर में बोलो इसमें से हजार मर गए, हजार बीमार पड़ गए, तो आपकी कॉस्ट पांच हजार जानवर की थी, लेकिन आप फाइनली यूरोप लेके पहुंचे तीन हजार जानवर, और वो भी जिंदा, उनके लिए अनाज का खर्चा, ये सब चीजें हुआ। अब क्या हुआ, जब टेक्नोलॉजी यहां पर आई तो टेक्नोलॉजी से क्या हुआ कि अब यहां से यहीं पर जानवर को स्लॉटर किया गया अमेरिका में ही, और टेक्नोलॉजी कौन सी आ गई, रेफ्रिजरेटेड फ्रिज, रेफ्रिजरेटेड फ्रिजेस, या रेफ्रिजरेशन, रेफ्रिजरेटर जिसको बोलते हैं, फ्रिजेस, है ना। तो अब यहीं पर जानवर को स्लॉटर करके यहीं पर उन फ्रिजेस में रख दिया गया। अब तुम मुझे बताओ कि जिंदा जानवर ज्यादा जगह घेरेगा या फिर मरा हुआ? अरे मरा जानवर है, स्लॉटर करा हुआ है, उसके पीसेस ऑलरेडी कर दिए, कनस्तर में आ जाएगा बंद होके। इतना बड़ा जानवर खड़ा है, उतना बड़ा जानवर जो है वो एक जगह एक, एक डिब्बे के अंदर, कनस्तर के अंदर भर के आ जाएगा। तो ज्यादा जानवर ट्रांसपोर्ट हो सकते थे अब। और यही हुआ कि अमेरिका से अब ज्यादा जानवर यहां जाने लग गए, अब स्लॉटर्ड मरे हुए जाने लग गए, डेड। तो यहां जब पहुंचे तो उस जानवर की कॉस्ट उतनी नहीं थी, कम हो गई कॉस्ट यूरोप पहुंचने पे। तो अब गरीब इंसान जो था यूरोप के अंदर वो भी यहां पर खा सकता था, पुअर इन यूरोप जो था वो भी अब मीट यहां पर अफोर्ड कर सकता था।
ये बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? भाई सीधी बात है, जितना जानवर ले जा रहे हो महँगा होगा, यहाँ पर पहुंचेगा यूरोप में, यूरोप के लोग खा पाएँगे सब लोग? नहीं, क्योंकि महँगा पड़ रहा है। यहीं से काट के ले जाओगे ज्यादा ले जा पाओगे, मरा है तो उसको अनाज भी नहीं चाहिए, ऐसा थोड़ी है मरा जानवर खाना खाना मांगेगा, वो तो होगा नहीं। तो मरा जानवर यहाँ से जाएगा तो यहाँ पर जब पहुंचेगा वो मीट की कॉस्ट भी हाई नहीं होगी। ये चीज यहाँ बताई गई है ट्रेड इन मीट अर्लियर। तो till the 1870s animals were shipped live from America to Europe. America से यूरोप लाइव जाते थे, लाइव एनिमल्स होते थे, वो लॉट ऑफ स्पेस लेते थे शिप के अंदर। रास्ते में बहुत सारे मर जाते थे, कुछ बीमार हो जाते थे, है ना, कुछ का वजन कम हो जाता था, कुछ अनफिट हो जाते थे खाने में, कितना घाटा हो रहा है। तो क्या हुआ, मीट क्या होता था, इसलिए एक्सपेंसिव लग्जरी होता था कहां पर, यूरोप के अंदर, और यूरोपियन पुअर जो है वो उसे नहीं खा पाता था, है कि नहीं। So trade in meat now अब कैसे होने लगा, now animals were slaughtered for food, कहां पर, स्टार्टिंग में ही, यानी कि अमेरिका में उसको स्लॉटर कर दिया और फ्रोजन मीट की तरह रेफ्रिजरेशन की हेल्प से उसको क्या किया गया, भेजा गया। तो शिपिंग कॉस्ट कम हो गई, मीट का प्राइस कम हो गया यूरोप के अंदर, और फिर अब पुअर जो है यूरोप के अंदर वो इसे खा सकता है, अपनी डाइट में इंक्लूड कर सकता है, तो वैरायटी जो है वो बढ़ जाती है। क्लियर हो गई बात यहाँ पर, ट्रेड इन मीट यहाँ पर होपफुली क्लियर हो गया। अब देखो लेट नाइनटीन सेंचुरी कोलोनाइजेशन। अब जैसे मैंने आपको बताया कि भाई ग्लोबलाइजेशन या फिर कोलोनाइजेशन से अच्छी अच्छी चीजें भी हुई, है ना, लेकिन कोलोनाइजेशन एक का एक डार्कर साइड भी है, है ना। देखा हमने कोलोनाइजेशन हुआ तो टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस हो गई, है ना, कितना बड़ा प्लस पॉइंट था, लेकिन एक डार्कर साइड भी है। कुछ के लिए कोलोनाइजेशन आप देखोगे, देखो ये लिखा हुआ darker side to trade flourishment and markets expansion. भाई मार्केट एक्सपैंड हुआ, ट्रेड फ्लरिश हुआ, इसके पॉजिटिव साइड तो देखा हमने, लेकिन इसका डार्कर साइड भी है। Expansion of trade and globalization also meant loss of freedoms and livelihood. सीधी बात है, अब बहुत सारे लोगों की जो फ्रीडम है वो छिन गई क्योंकि उनको उस जगह काम करना पड़ता था, उनका लाइवलीहुड छिन गया, पेनफुल सिचुएशन थी, इकोनॉमिक सिचुएशन बहुत खराब हो गई, सोशल सिचुएशन खराब हो गई, इकोलॉजिकल चेंजेस बहुत ज्यादा यहां पर देखने को मिल रहे थे। In 1885, the big European powers met in Berlin to complete the carving up of Africa between them. अब देखो जो भी यहाँ पर यूरोपियन पावर्स थी, अफ्रीका पता था कि अफ्रीका में बहुत ज्यादा क्या है, रिसोर्सेज है, क्या है, रिसोर्सेज है बहुत ज्यादा, ठीक है। अफ्रीका में क्या है, बहुत ज्यादा रिसोर्सेज है यहाँ पर, क्लियर है। अफ्रीका में यहाँ पर क्या है, बहुत रिसोर्सेज। तो जितने भी यहाँ पर यूरोपियन पावर्स थी वो अफ्रीका के ऊपर कब्जा करने के लिए लड़ने लगी। तो ये सारी पावर्स यूरोपियन पावर्स है वो बर्लिन में मिलती हैं और डिसाइड ये होता है किस प्रकार से अफ्रीका की बाउंड्री। तो आप देखोगे अफ्रीका में बाउंड्री जनरली कितनी स्ट्रेट स्ट्रेट दिख रही है आपको, है ना, ऐसा लग रहा हो रूलर रख के खींच दी गई हो, ये देखो, अगर आप देखोगे तो रूलर के खींच दी गई हो, ये देखो है कि नहीं। तो this is nothing but power game, कौन कितना कब्जा कर पाता है। और अफ्रीका में रिसोर्सेज बहुत है, जिसके हाथ में आ गए रिसोर्सेज वो राजा हो जाएगा। तो ये सारी देखो 1885 में जितने भी यूरोपियन पावर्स थी बड़ी बड़ी, वो बर्लिन में मिलती हैं ताकि हम अफ्रीका को यहाँ पर डिवाइड कर सकें आपस में, European powers. So European powers in Africa drew up the borders demarcating their respective territories. ये डार्कर साइड है कॉलोनियलिज्म का, समझ रहे हो, ये डार्कर साइड है, किस प्रकार से अफ्रीका के लिए लड़ाई हो रही थी। अब इसी में यहां पर एक कॉन्सेप्ट आता है जिसको हम बोलते हैं रेंडर पेस्ट, बीमारी और कैटल प्लेग। अब जरा इसकी बात भी यहाँ पर कहानी सुन लीजिए, वो सिंपल सी है, कुछ ज्यादा इसमें नहीं है, फिर इसको पीछे रीड आउट कर लेंगे। देखो अफ्रीका को मैंने बताया कि बहुत ज्यादा आपको यहाँ पर रिसोर्सेज मिलेगा, बहुत अबंडेंट लैंड, जमीन बहुत है, पॉपुलेशन इतनी नहीं है, जमीन बहुत है, पॉपुलेशन इतनी नहीं है, रिसोर्सेज बहुत है, लॉट ऑफ रिसोर्सेज, मिनरल्स बहुत हैं, बहुत लाइव स्टॉक मिलेगा। वहां पर आप जाओगे अफ्रीका में, उस वक्त की बात बता रहा हूं, तो वहां पर हर आदमी के पास जमीन होती थी और लाइव स्टॉक होते थे। भाई साहब हर आदमी के पास जमीन है, हर आदमी के पास भेड़ बकरे हैं, तो भाई साहब काम करने की जरूरत फील होती ही नहीं थी। There was no need to work, ऐसे ही पैसा कमा ले जाएंगे। अमेरिका यूरोपियंस की नजरें पड़ी अफ्रीका की तरफ कि भैया ये अफ्रीका में रिसोर्सेज तो बहुत हैं, हमें चाहिए। तो अफ्रीका में, अफ्रीका को क्या बनाया, कॉलोनी बनाया, कॉलोनियलिज्म आ गया अफ्रीका के अंदर। अब वहां पर वो चाहते थे कि हम वहां के रिसोर्सेज को एक्सट्रैक्ट कर लें। अब अगर एक्सट्रैक्ट करना है तो काम करने वाले लोग भी चाहिए, काम करने वाले लोग कहां से मिलेंगे? तो वहीं के लोगों को काम करवाया जाएगा। लेकिन वहां के लोग काम करने को तैयार ही नहीं। क्यों? क्योंकि लैंड बहुत है, लाइव स्टॉक बहुत है। तो अब यूरोपियंस ने दिमाग चलाया, कैसे इन लोगों को काम कराया, कैसे इन लोगों से, अफ्रीका के लोगों से काम कराया जाए। लैंड के लिए तो उन्होंने क्या किया, लैंड के लिए इन यूरोपियंस ने income tax, land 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 थी इनके पास, अफ्रीकन के पास, तो यहां पर कैसे इन लोगों को छुटकारा, इन, इनको कैसे हटाया जाए, इन्होंने क्या किया, इनकम टैक्स लगा दिया। यूरोपियंस ने अफ्रीकन के ऊपर इनकम टैक्स लगा दिया और ये कहा कि इनकम टैक्स कैसे पे करोगे, सिर्फ वेजेस के थ्रू। और वेजेस कब मिलेंगी, जब काम करोगे। ले भैया, तो मतलब अब लोगों को काम करना जरूरी था। दूसरा पॉइंट क्या किया, उन्होंने इनहेरिटेंस लॉ को चेंज कर दिया। अभी तक क्या था कि जमीन जो है, लैंड है, मेरे पास है, फिर मेरे बच्चों के पास चली जाएगी, सबको बढ़ जाएगी बराबर से। लेकिन अब उन्होंने क्या कर दिया, दिमाग चलाया और उन्होंने कहा कि जो लैंड है वो अगर मान लो तीन बच्चे हैं तो तीन में से किसी एक के पास जाएगी और बाकी दो लोगों को मजबूरी में वर्क फोर्स में वर्क फोर्स में आना पड़ा। कहानी समझ में आ रही है कैसे उन्होंने किया, दिमाग कैसे चलाया, देख रहे हो? फिर बताता हूं, सुन लो। अफ्रीका में बहुत resources, abundant resources, land, livestock भरा पड़ा हुआ है। यूरोपियन पावर्स की नजर पड़ी, भैया बहुत अच्छा है, यहां पर कब्जा करना है इसको। यूरोपियंस वहां पर पहुंचे, अब उन्होंने कहा कि हमारे लिए काम करो। अफ्रीकन ने कहा नहीं करेंगे, जरूरत ही नहीं है भाई साहब, नहीं चाहिए पैसा हमें आपका, लैंड बहुत है, लाइव स्टॉक बहुत है, पैसे की कोई कमी नहीं है।
तो अमेरिका ने यूरोपियन सोचा कि यार ये काम करने को तैयार ही नहीं हो रहे हैं, क्या तरीका होना चाहिए काम करने का। तो उन्होंने दो तरीके अपनाए, कैसे लैंड छीनी जाए और कैसे लाइव स्टॉक छीना जाए। लैंड के लिए मैंने आपको तरीका क्या बताया, एक तो ये इनकम टैक्स इंट्रोड्यूस कर दिया गया, आपको इनकम टैक्स देना है वो भी वेजेस के रूप में, और वेजेस कब मिलेगी, जब आप काम करोगे। लैंड और लाइव स्टॉक से पैसे तो मिले, वेजेस, वेजेस तो मिलेगी नहीं, कमा सकते हो लेकिन वेज नहीं है आपकी, वो वेज मिलेगी कमाने पर ही। तो एक तो मजबूरी हो गई। दूसरा, इनहेरिटेंस लॉ को चेंज कर दिया उन्होंने, कहा कि लैंड किसी एक के बच्चे के, एक बच्चे के पास ही जाएगी, बाकी दो लोगों को, तीन लोगों को, जितने बच्चे हैं सबको वर्कफोर्स में आना मजबूरी पड़ गया। और तीसरा, उन्होंने म-, जो, जो माइंस थी उसमें ये कह दिया कि आप इन माइंस के बाहर जा नहीं सकते बिना परमिशन के। ये तो हो गया लैंड को लेकर। लाइफ स्टॉक के लिए क्या किया उन्होंने, जो इरिट्रिया था, एक कंट्री है अफ्रीका के अंदर, अफ्रीका कॉन्टिनेंट में, वहां पर इटालियन जो सोल्जर्स हैं वो इन्वेड कर रहे थे। इरिट्रिया कंट्री में इन्वेजन हो रहा था इटली का। तो जो इटालियन सोल्जर्स थे उनको फीड करने के लिए घोड़े लाए गए, घोड़े फीडिंग कराएंगे, खिलाएंगे इसको। अब ये जो कैटल मंगाए गए, कैटल, घोड़े नहीं कैटल, भेड़ बक, मतलब ये बकरे सब चीजें ये मंगाए गए। अब क्या हुआ कि जो ब-, भेड़ कैटल मंगाए गए, इंपोर्ट कराए गए ताकि इटालियन सोल्जर्स को हम लोग फीड कर सकें, खाना दे सकें, ये कैटल जो थे मंगाए गए थे ये इन्फेक्टेड कैटल थे, और ये जिस बीमारी से इन्फेक्टेड थे उसको बोलते हैं रेंडर पेस्ट। तो अफ्रीका के अंदर, अफ्रीका की कैटल्स में बीमारी फैल गई, कैटल प्लेग या रेंडर पेस्ट की। तो जो लाइव स्टॉक था वो बर्बाद हो गया। तो जो दोनों चीजें अफ्रीका के पास थी, लैंड अफ्रीकन के पास थी, लैंड और लाइव स्टॉक एल प्लस एल, दोनों एल प्लस एल खत्म हो गया। लैंड को ले लिया उन्होंने अलग तरीके से, इनकम टैक्स लगा के, इनहेरिटेंस लॉ को चेंज करके, और लाइव स्टॉक ले लिया उन्होंने इन्फेक्टेड कैटल को इंट्रोड्यूस करके अफ्रीका के अंदर। तो अफ्रीका के जितने भी कैटल थे वो भी इंट्रोड्यूस, वो भी इन्फेक्टेड हो गए, तो लाइव स्टॉक भी चला गया। ये चीज यहां पर मेंशन करी गई है। यूरोपियंस केम टू अफ्रीका, ठीक है ना, establish plantations and mines to produce crops, ताकि वो उसको एक्सपोर्ट कर सके यूरोप में। प्रॉब्लम क्या थी? शॉर्टेज ऑफ लेबर, लोग विलिंग ही नहीं थे कि हम काम करेंगे वेजेस की, जरूरत ही नहीं है, ठीक है ना, जरूरत ही नहीं है। Employer used many methods to recruit and retain labours. अब यूरोपियंस ने कई तरीके अपनाए, हैवी टैक्सेस को इंपोज कर दिया और कहा कि भाई आप इसको वर्किंग फॉर वेजेस, वेजेस के लिए आप काम करिए on plantations and mines become necessary. और उन्होंने कहा टैक्सेस इंपोज कर दिए, और रीजन मैंने आपको बता दिया क्या है, टैक्सेस आपको पे करने हैं वेजेस में ही, वेजेस ही तरीका है टैक्सेस पे करने का। तो अब वेजेस कैसे आएंगी? By working in plantations and mines. इसलिए लोगों का नेसेसरी हो गया वहां काम करना। दूसरा देखिए, इनहेरिटेंस लॉ को यहां पर चेंज कर दिया गया।
Peasants were displaced from land, peasants को लैंड से डिस्प्लेस कर दिया गया। Only one member of the family, उसी को लैंड खाली इनहेरिट होगी, बाकी लोगों को वर्कफोर्स में आना मजबूरी हो गई। Others pushed into labour market. बात समझ में आ गई? ये सब चीजें एक्सप्लेन कर चुका हूं, अब लिखी हुई है खाली आपके लिए, ठीक है ना। रेंडर पेस्ट आ गया फिर अफ्रीका में लेट एटीन एटीज में, लैंड ले ली गई। अब लाइव स्टॉक कैसे लिया गया, देखो यहां पर लिखा हुआ है कि देखो यहां पर ले आए इन जानवरों को, और ये जानवर जो थे वो इंपोर्ट किए गए थे कहां से, ब्रिटिश एशिया से, ठीक है। इससे क्या हुआ, ये काहे के लिए इंपोर्ट किए गए थे, to feed the Italian soldiers invading Eritrea in East Africa. East Africa में जो कंट्री है एरिट्रिया, उनके सोल्जर्स को यहाँ पर क्या करने के लिए, इन्वेड फीड करने के लिए, ठीक है। Loss of cattle destroying African livelihoods. अब ये जो कैटल थे इन्फेक्टेड थे, है ना, तो इससे क्या हुआ, जो अफ्रीकन लाइवलीहुड्स थे वो भी यहाँ पर क्या हो गए, डिस्ट्रॉय हो गए। Planters, mine owners, colonial governments now successfully monopolised what scarce cattle resources remained. तो जो भी बचे उसको उन्होंने क्या किया, मोनोपोलाइज कर लिया। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई, क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? ये सब चीजें यहां पर थी। तो enabled European colonisers to conquer and subdue Africa, इस तरह से अफ्रीका पे कब्जा कर लिया, कॉन्कर कर लिया गया। क्लियर हो गई यहां तक कहानी। ये थी अफ्रीका की बात। आगे आ जाइए, अब आता है indentured, indentured labour migration from India. अब जरा इसकी कहानी भी सुन लो, बस सिंपल कहानी है, कुछ ज्यादा इसमें है नहीं। पहले देखो इंडेंचर्ड लेबर होता कौन है, आसान भाषा में पहले समझो, बहुत भारी वर्ड लग रहा होगा आपको कि इंडेंचर्ड। अब इंडेंचर्ड है क्या पहले वो समझो। देखो जब मैं बात कर रहा हूं इंडेंचर्ड लेबर की, तो ये ऐसे लेबरर्स थे इंडिया के जिनके साथ अंग्रेजों ने यहां पर क्या किया, कॉन्ट्रैक्ट किया कि भैया तुम्हें काम चाहिए, उन्होंने कहा काम चाहिए, उन्होंने कहा बहुत बढ़िया आओ तुम्हें काम देंगे, बुला बुला काम दिया। अब उनके साथ कॉन्ट्रैक्ट किया कि तुमको हम ले जाएंगे दूसरे कंट्री और तुमको वापस भी ले आएंगे पांच साल के बाद काम करवा के। तो लोगों को बड़ा अट्रैक्टिव जॉब लगा ये तो, बहुत बढ़िया यार, फॉरेन टूर मिलेगा, इंटरनेशनल ट्रिप करूंगा मैं, इंटरनेशनल ट्रिप करूंगा, बढ़िया काम करूंगा, पैसा कमाऊंगा और पांच साल वापस भी ले आएंगे हमको ये। तो जो लेबरर्स जहां से चले गए इस कॉन्ट्रैक्ट करके, दे वर इंडेंचर्ड लेबर्स, ठीक है ना। तो इंडेंचर्ड लेबर मतलब फिर ये गए और वापस नहीं आ पाए, तो वहां पर बाउंड हो गए, वहां पर बॉन्ड मतलब क्या क्या बंद गए वहां पर, तो बाउंडेड लेबर्स को यहां पर इंडेंचर्ड लेबर कहा जा रहा है। क्लियर है? अब यहां पर क्या हुआ समझो। अब इसका टू साइडेड नेचर था ऑफ नाइनटीन सेंचुरी का। नाइनटीन सेंचुरी में दो, दो पहलू थे। एक तरफ कुछ के लिए एक ऐसा टाइम पीरियड था नाइनटीन सेंचुरी जहां पर इकोनॉमिक ग्रोथ बहुत ज्यादा थी, लोगों के लिए इनकम बहुत हाई थी, कुछ जगह टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स हो रहे थे। तो ऑन दी अदर हैंड कुछ लोगों के लिए मिजरी का पीरियड था, कुछ लोगों के लिए आप देखोगे तो पॉवर्टी थी, कुछ लोगों के लिए आप देखोगे तो बहुत अलग-अलग टाइप का कोअर्शन हो रहा था। तो एक तरफ ये प्लस पॉजिटिव साइड था, एक तरफ नाइनटीन सेंचुरी का आपको नेगेटिव साइड देखने को मिल रहा है।
इन इंडिया भी देखो कि क्या हुआ, इंडिया में जो इंडेंचर्ड लेबर्स थे, ठीक है, उनको हायर किया गया था कॉन्ट्रैक्ट्स में पाँच साल के लिए वर्क करें कि आपको हम ले जाएंगे और वापस इंडिया वापस ले आएंगे पाँच साल के बाद। तो मोस्ट लेबर कहाँ से आए थे इंडिया में? यूपी, बिहार, सेंट्रल इंडिया, है ना, तमिलनाडु, इन सब जगह से आए थे। अब इन दी वाई, क्यों यहाँ से भाई, क्यों? क्योंकि इन द मिड नाइनटीन सेंचुरी ये रीजन्स ने एक्सपीरियंस किया था बहुत सारे चेंजेस, जैसे कि कॉटेज इंडस्ट्री डिक्लाइन कर गई थी एरियाज में, ठीक है ना, लैंड रेंट्स बढ़ गए थे इस एरियाज में, ठीक है, लैंड यहाँ पर माइंस को क्लियर कर दिया गया, प्लांटेशन क्लियर कर गए, तो इन जगह के लोगों के पास जो वर्क था अब काम नहीं बचा, तो इन सर्च ऑफ वर्क काम ढूंढने निकले। तो इनसे ऊपर यहाँ क्या किया है, जो यहाँ पर अंग्रेजों के एजेंट्स थे उन्होंने कहा कि भैया ठीक है हम तुम्हें वर्क दिलाएंगे, उन्होंने कहा बहुत बढ़िया। तो जो लेबर्स थे यूपी, बिहार, सेंट्रल इंडिया, तमिलनाडु, इन सब के लेबर्स रेडी हो जाते हैं, वो कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और दूसरे कंट्रीज ले गए, ले, ले, ले जाया गए। बात समझ में आ गई कैसे काम चला यहाँ पर? नाइनटीन सेंचुरी में इस नए इंडेंचर्ड सिस्टम को न्यू सिस्टम ऑफ स्लेवरी कहा जाने लगा। क्यों? क्योंकि जब यहां से ये एजेंट्स इन वर्कर्स को ले जाते थे तो ये असलियत बताते भी नहीं थे कि तुमको कैसे ले जाएंगे, ले जाएंगे बस डब्बे बंद करके ले जाएंगे, सांस ले पाओगे नहीं ले पाओगे, ये सब कुछ नहीं बताते थे। वहां ले गए फिर वहां से वापस ही नहीं लेके आए, वो बेचारे वहीं के वहीं रह गए। इसलिए इसको न्यू सिस्टम ऑफ स्लेवरी कहा जाने लगा, है ना। क्यों? क्योंकि उनके लिविंग कंडीशंस या वर्किंग कंडीशंस बहुत हार्श थे, उनको बहुत ही कम लीगल राइट्स मिले थे, है ना। और मोस्ट इंडेंचर्ड वर्कर्स जो थे स्टेड ऑन, वहीं रह गए आफ्टर देयर कॉन्ट्रैक्ट्स एंड होने के बाद भी वहीं रह गए। और जब वहीं रह गए वो इंडिया और return to their new homes, और या तो वापस आए तो अपने नए घर वापस आए after a short spell in India, समझ रहे हो, वहीं के वहीं रह गए। तो ये लोग वापस ही नहीं आ पाए। इंडिया के नेशनलिस्ट लीडर्स जैसे बिगैन अपोजिंग द सिस्टम, है ना, नाइनटीन हंड्रेड्स में इंडिया के जो उस वक्त के नेशनलिस्ट लीडर्स थे, अब सोचो इंडिया के नेशनलिज्म से कनेक्ट हो रहा है कि इंडिया के नेशनलिस्ट लीडर्स इसके खिलाफ आवाज उठा रहे थे अंग्रेजों के, ये क्या कर रहे हो भैया ये, है ना, क्या कर रहे हो ये, ऑफ इंडेंचर्ड लेबर जो उनकी यहाँ पर जो सिस्टम में दिक्कतें थी उसके खिलाफ आवाज़ उठाई गई कि भैया ये जो माइग्रेशन आप करा रहे हैं लोगों का, ले जा रहे हैं उठा उठा के, बड़ा अब्यूजिव और क्रूअल तरीका है, आप ले जाते हो और फिर उसको वापस नहीं, उनको लेके नहीं आते हो। इस नए सिस्टम को अबॉलिश कर दिया गया था नाइनटीन ट्वेंटी वन में। इंडिया के ये लीडर्स ने इस तरह का प्रोटेस्ट किया यहाँ पर, तो उसके बाद इसको अबॉलिश कर दिया गया। अब इंडियन एंटरप्रेन्योर्स अब्रॉड, अगला टॉपिक देखो, सेकंड पार्ट में ही चल रहा है ये। अब सोचो इसलिए मैंने इसको आपको ऐसे समझाया ताकि आपकी चीज़ें जल्दी कवर हो जाएं, वरना चैप्टर्स एक्चुअली बहुत बड़े बड़े हैं ये, ठीक है। चलिए देखिए, huge capital required to grow food and other crops to the world market. Obviously बात है, अगर वर्ल्ड मार्केट के लिए आपको क्रॉप्स ग्रो करनी है, फूड ग्रो करने हैं, तो उसके लिए पैसा भी चाहिए। तो पैसा कहाँ से आएगा भाई? कोई मान लीजिए, अगर मान लीजिए कोई आ, आ, कोई अब देखो शिकारपुरी श्रॉफ्स एंड नट्टू कोटिया, नट्टू कोटी चेटियार, ये एक तरह से बड़े फाइनेंसर्स थे ये, ठीक है। तो अगर कोई बड़ा फार्मर है तो वो तो क्या करेगा, वो बैंकर से लोन ले लेगा, group of bankers and traders who finance export agriculture.
है ना, using either their own funds और borrowed from European banks. तो अगर कोई इसको ऐसे समझो कि अगर कोई बड़ा फार्मर है तो वो तो लोन ले लेगा बैंक से, लेकिन जो स्मॉल फार्मर्स हैं वो क्या करेंगे, तो वो यहाँ पर क्या करते थे, वो यहाँ पर लोन लेते थे, ठीक है ना। तो group of bankers and traders who finance export agriculture, तो वो लोग यहाँ पर लोन ले रहे हैं किससे और उनको कौन फाइनेंस कर रहा है, शिकारपुरी श्रॉफ्स एंड नट्टू कोट्टी चेटियार्स। और ये जो हमारे लोग थे ये फाइनेंस करते थे इन स्मॉल फार्मर्स को, तभी स्मॉल फार्मर्स यहाँ पर क्या हो रहे थे, ये स्मॉल फार्मर फार्मर्स एक तरह से सस्टेन कर पा रहे थे। Followed European colonisers into Africa. In fact हमारे जो यहाँ पर बैंकर्स थे वो जो यूरोपियन कॉलोनाइजर्स थे अफ्रीका में उनको यहाँ पर क्या करते थे, फॉलो करते थे, ventured beyond and European colonies, और उन्होंने अपना यहाँ पर फाइनेंसिंग जो है यूरोपियन कॉलोनीज के बियॉन्ड भी करी। तो इंडियन एंटरप्रेन्योर्स जो है वो अब्रॉड यहाँ पर इस तरह से फाइनेंसिंग कर रहे थे और यहाँ पर इस तरह के स्मॉल फार्मर्स की मदद कर रहे थे, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए एग्जाम्पल दिए किसका है, कौन कर रहा था, हैदराबादी सिंधी ट्रेडर्स। हैदराबादी सिंधी ट्रेडर्स ये काम कर रहे थे, वो यूरोपियन कॉलोनीज इनटू अफ्रीका वहां पर ही गए और उसके बियॉन्ड भी उन्होंने यहाँ पर क्या किया, वेंचरिंग करी। Indian trade colonialism and the global system. अब देखिए यहां पर बात आती है कॉटन की। अब जरा यहां पर समझ लीजिएगा, सिंपल सी बात है, कुछ नहीं है, देखो फिर समझ लो, ब्रिटिश और इंडिया दो चीजें हैं, समझिएगा, बहुत सिंपल है, कुछ भी इसमें यहां पर नहीं है। दो चीजें, ब्रिटिश और इंडिया। देखो इंडिया में पहले क्या मिलता था, फाइन कॉटन, बड़ा ही फाइन क्वालिटी का कॉटन मिलता था। ये फाइन कॉटन जाता था ब्रिटेन, ठीक है। तो इंडिया का जो एक्सपोर्ट है वो बहुत बढ़ा रहता था, इंडिया को प्लस पॉइंट होता, फायदा होता था, ठीक है। लेकिन क्या हुआ यहाँ पर धीरे धीरे कि ब्रिटिश ने क्या किया, ब्रिटिश ने दो और ब्रिटिश का जो कॉटन था वो एकदम फुस था, यहाँ पर एकदम कॉटन क्या था, फुस था। अब हुआ क्या कि ये जो बाहर से फाइन कॉटन यहां से यहाँ आ रहा है एक्सपोर्ट होके, तो ब्रिटिश के यहाँ पर जो लोग थे उन्होंने कहा कि जो ये इंडियन फाइन कॉटन हमारे यहाँ आ रहा है इस पे लगाई जाए टैक्स, इस पे लगाया जाए ड्यूटी। इससे क्या हुआ, जो कॉटन इंडिया में आया वो क्या हो गया, एक्सपेंसिव हो गया, उसके दाम जो है वो बढ़ गए, है ना, महंगा हो गया। तो इस तरह से इंडिया का जो फाइन कॉटन था, इंडिया को जो पैसे मिलते थे अभी तक, अब वो यहाँ मिलना बंद हो गए, क्योंकि इंडिया के कॉटन के ऊपर क्या कर दिया, टैक्स लगा दिया गया, ठीक है ना। और ब्रिटिश के बराबर ले आए वो लोग, यानी ब्रिटिश का अगर कॉटन बिक रहा है सौ रुपए का, तो इंडिया के कॉटन को जो वो एक्सपोर्ट करके आ रहा है यहाँ पर, उसको एक सौ दस रुपए कर दिया। एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूं खाली, इंडिया वाले को तो जाहिर सी बात है ब्रिटिश के लोग फिर ये वाला खरीदेंगे, तो इंडिया को यहां पर नुकसान हो गया। दूसरा चीज, जो ब्रिटिश का गुड्स यहां पर गया, मशीन मेड गुड्स गया, ठीक है, इंडिया में उसको सस्ता बेचा गया, तो लोग जो है ब्रिटिश के गुड्स को फायदा करने लगे, उठाने लगे। इंडिया गुड्स को वो लोग नहीं खरीद रहे थे, इंडिया गुड्स महंगे हो गए और यहाँ पर जो ब्रिटिश से आ रहे थे गुड्स मशीन मेड वो सस्ते हो गए। तो इंडिया में ये भी मतलब जो एक्सपोर्ट, इंडिया का इंपोर्ट क्या हो रहा था, बढ़ रहा था, और इंडिया का एक्सपोर्ट घट गया। समझ में आ रहा है कि नहीं? फाइन कॉटन एक्सपोर्ट करते थे, वो अब एक्सपोर्ट नहीं हो पा रहा, क्यों? उसका फायदा ही नहीं मिल रहा। और जो इंपोर्ट था इंडिया का वो बढ़ गया, क्योंकि ब्रिटिश से मैन्युफैक्चर्ड गुड्स आ रहे थे।
समझ में आ रहा है कि नहीं? तो इस तरह से ब्रिटिश जो है वो trade सरप्लस हो गया, trade सरप्लस हो गया, दोनों तरफ से उसको फायदा फायदा हो रहा था, इंपोर्ट भी यहां पर कम हो गया और एक्सपोर्ट भी बढ़ा बढ़ गया, तो trade सरप्लस हो गया। और इस तरह से जो भी trade सरप्लस हुआ उससे वो दूसरे कंट्रीज के साथ बैलेंस करता था पेमेंट्स को। पेमेंट यहां पर बैलेंस किया, बैलेंस ऑफ पेमेंट होता था, बैलेंस पेमेंट मतलब अगर मान लीजिए अगर हमें इंडिया के साथ यहां पर प्लस में हूं मैं, trade सरप्लस हो रहा है, तो अगर मैं किसी और कंट्री के साथ, मान लो कंट्री एक्स है, उसके साथ मैं घाटे में हूं, तो जो फायदा मुझे इंडिया के साथ हो रहा है उसका पैसा मैं यहां लगा के अपना जो सिस्टम है उसको बैलेंस कर लूंगा। बात समझ में आ गई? ये चीज यहां पर पूरा चल रहा था, क्लियर? यही चीज यहां पर इस पूरे कॉन्सेप्ट में समझाई गई, बस और कुछ नहीं समझाया गया, आसान भाषा में बता रहा हूं। चलिए एक बार पढ़ेंगे तो क्लियर हो जाएगा। देखो जरा यहां पर, fine cotton product produced in India were exported to Europe. Fine cotton जो इंडिया में प्रोड्यूस होती थी उसको एक्सपोर्ट कर रहे थे। British cotton manufacturer began to expand. British cotton के जो मैन्युफैक्चरर थे वो एक्सपैंड होना शुरू हो जाते हैं। भाई जाहिर सी बात है, ब्रिटेन ब्रिटिश में जो कॉटन मैन्युफैक्चरर थे वो अपने आप को एक्सपैंड करना चाहते हैं, तो कैसे एक्सपैंड करेंगे? इंडिया के कॉटन के ऊपर इंपोर्ट टैरिफ क्या करके, टैरिफ लगा के। सो इंडस्ट्रियलिस्ट जो है उन्होंने प्रेशराइज किया था ब्रिटिश इंडस्ट्रियलिस्ट ने कि इंडिया से आने वाले सामान पे क्या लगाया जाए, यहां पर उसको उस पर रिस्ट्रिक्शन लगाई जाए, है ना, उसको रिस्ट्रिक्ट किया जाए। कैसे रिस्ट्रिक्ट करेंगे? टैरिफ लगा के, टैरिफ इंपोज कर दिए। इससे क्या हो गया, inflow of the Indian cotton began to decline, है ना। तो देखो यहां पर क्या हुआ, एक्सपोर्ट इंडिया का क्या हो गया, डिक्लाइन, यानी कि ब्रिटिश में जो इंपोर्ट वो हो रहा था, इनफ्लो हो रहा था, वो कम हो गया। समझा चुका हूं, इसलिए इसको आप पढ़ लीजिएगा। अब इसमें कुछ भी एक्स्ट्रा यहां पर नहीं लिखा, ये पूरी चीजें वही लिखी हुई हैं, पूरी चीजें। अब ये यहां समझिएगा। तो भाई बात ये आती है कि अब अब इंडिया से क्या एक्सपोर्ट हो रहा था, फाइन कॉटन तो एक्सपोर्ट नहीं हो पा रहा क्योंकि ब्रिटेन वाले उस पर टैरिफ लगा के बैठ गए। अब इंडिया से रॉ मटेरियल इंपोर्ट हो रहे, एक्सपोर्ट हो रहे हैं, तो इंडिया से अब रॉ मटेरियल जो था, रॉ मटेरियल का एक्सपोर्ट जो है वो बढ़ गया, रॉ मटेरियल का एक्सपोर्ट जो है वो क्या हो गया, इंक्रीज हो गया। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा है? ठीक है ना। तो वही लिखा है, export of raw material increased equally. Data दे रहा है कि पांच परसेंट से लेकर पैंतीस परसेंट तक जो है वो रॉ कॉटन का एक्सपोर्ट बढ़ गया। अभी तक फाइन कॉटन थी, फाइन कॉटन मतलब एक तरह से समझ लो एक तरह से बनी हुई, पूरा तैयार हो गई cotton, fine cotton, good quality of cotton, fine cotton, बनी हुई कॉटन एकदम तैयार वो थी। अब रॉ कॉटन यहां पर होने लगी ट्रांसपोर्ट एक्सपोर्ट। क्लियर? ठीक है, तो वही सब सिस्टम है, बता दिया मैंने आपको कि ब्रिटेन यहां पर trade सरप्लस हो गया और उससे क्या करने लगा वो, वो अपने मतलब ब्रिटिश की जो वैल्यू ऑफ एक्सपोर्ट्स थी to India, value of British exports to India, वो ब्रिटिश जो एक्सपोर्ट कर रहा था इंडिया वो बढ़ गई, और साथ में value of British imports from India वो घट गई। Value of British imports from India मतलब इंडिया से इंपोर्ट भी कम कर रहे हैं वो और इंडिया को एक्सपोर्ट भी ज्यादा कर रहे हैं, तो क्या हो गया, trade सरप्लस हो गया।
इससे एक चीज और हुई कि वो अपने होम चार्जेस पे कर पाते थे। होम चार्जेस क्या है, जैसे मान लीजिए कोई ब्रिटिश ऑफिशियल है, उसको सैलरी भेजनी है, तो भाई वही जो सरप्लस हुआ इनको, तो वही सरप्लस है उन्होंने क्या कर दिया, होम चार्जेस पे कर दिए। Britain trade surplus in India also help to pay help to pay the so called home charges. Industrialisation helps in colonisation. ये कॉन्सेप्ट जो है वो आपको यहाँ पर समझ में आ गया। तो होम चार्जेस में आपकी ncert यहाँ पर वर्ड बताती है, जैसे मान लीजिए कोई ब्रिटिश ऑफिशियल है, है ना, उसकी आपको जो वेज सैलरी है वो पे करनी है, तो आपने इसी वाले पैसे सरप्लस पैसे से पे कर दी। तो देखो पैसा भी इंडिया का है, समझना, पैसा भी इंडिया का है, trade सरप्लस हुआ ना तो इंडिया में हुआ, इंडिया का सामान सस्ता बेच रहे हो, हमारे यहाँ इंपोर्ट कम कर रहे हो और अपना हमारे यहाँ महंगाई कर रहे हो, तो इंडिया का ही पैसा जो है मिला आपको, उसी से आपने अपनी होम चार्जेस पे कर दिए, दूसरा आदमी की सैलरी पे कर दी, वो जो इंडिया से कमाया और वही आप ब्रिटेन वापस चला गया। होम चार्जेस क्लियर है, ये सब चीजें यहाँ पर हो रही थी। अब हम बढ़ते हैं अपने तीसरे पार्ट की तरफ और वो है द इंटर वॉर इकोनॉमी। अब देखो बहुत ही सिंपल है द इंटर वॉर इकोनॉमी, कुछ भी नहीं है, बस थोड़ा सा इकोनॉमिक समझना पड़ेगा। देखो अब इंटर वॉर इकोनॉमी का मतलब क्या समझ में आ रहा है कि जब वॉर चल रही थी, यानी जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर चल रही है, तो उसके बीच की इकोनॉमिक सिनेरियो कैसा, बस ये समझना है हमको, ठीक है ना। देखो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जहां पर होती है 1914 से लेकर 1918 के बीच में, और ये जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर थी ये मेजोरिटली मेजरली आप देखोगे यूरोप के अंदर लड़ी गई थी, है ना। मैं आपको फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का रीजन मैंने आपको rise of nationalism in Europe के अंदर ही बताया था, ठीक है। अब थोड़ा यहां से हम लोग और डिटेल से पढ़ेंगे। देखो हुआ क्या कि जो वर्ल्ड है उसने ये बहुत इस वर्ल्ड वॉर के दौरान बहुत ज्यादा पॉलिटिकल और इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी यहां पर देखी, है ना। और इसका जो इम्पैक्ट था, जो लड़ाई लड़ी गई मेजर, मेजरली इन यूरोप, उसका इम्पैक्ट पूरे वर्ल्ड में देखने को मिला। अब कैसे वॉर ट्रांसफॉर्मेशंस होते हैं, यानी कि दुनिया में जब लड़ाई यहां पर हुई फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, तो कैसे ट्रांसफॉर्मेशंस हुए। देखो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर पहले तो किसके किसके बीच में हुई थी, एक तरफ आपके एलाइज थे और एक तरफ आपके एक तरफ आपके सेंट्रल पावर्स थे। एलाइज में कौन कौन हो गए, एलाइज में आपका, मैंने आपको पढ़ा ही रहा था आपको rise of nationalism in Europe में, सब में मैंने राइज ऑफ, जब मैंने आपको नाजिज्म पढ़ाया तब भी बताया था। तो एलाइज में ब्रिटेन था, फ्रांस था, रशिया था, बाद में इसको यूएस ने ज्वाइन कर लिया था। और एक तरफ आपकी सेंट्रल पावर्स थी, सेंट्रल पावर्स में आपका जर्मनी हो गया, ऑस्ट्रिया हंगरी और टर्की हो गया, ऑटोमन टर्की, ऑटोमन एम्पायर का रूल था वहां पर, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में यहाँ पर क्या हुई थी, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुई थी। अब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर तो हुई, अब इस वर्ल्ड वॉर में हुआ क्या, देखो सिंपल सी बात है, वर्ल्ड वॉर हुई तो बहुत सारे लोग मारे गए उसमें, है ना, बहुत सारे लोग मारे गए। कितने लोग, लगभग देखोगे 9 मिलियन लोग यहाँ पर डेड हो गए, मारे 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 गए मारे गए, और कम से कम 20 मिलियन ज्यादा लोग यहाँ पर इंजर हो गए थे। अब इससे क्या हुआ, जब इतने लोग मर गए तो वर्कफोर्स जो था यूरोप में, यानी वह तबका जो काम करता था, वर्कफोर्स में था, वो कम हो गया, क्योंकि इतने सारे लोग यहाँ पर जो है मर गए। अब ये लड़ाई लड़नी थी, अगर इस लड़ाई को लड़ने के लिए बहुत ज्यादा लोग चाहिए थे, सोल्जर्स चाहिए थे, इतने तो ला नहीं सकते थे, तो लोगों को ही यहाँ पर कहा गया कि आप लड़िए। तो जो मेल कम्युनिटी थी उसको भेजा गया कि आप वॉर पे जाइए, आप लड़ाई लड़िए, और जो फीमेल था वो अब वो सारे काम करने लगा जो अभी तक मेन वो काम करते थे। मतलब जो मर्दों के काम थे अब वो औरतें करने लगी, और मर्दों को भेज दिया गया था लड़ने के लिए, क्योंकि इतने सोल्जर ला नहीं सकते थे वॉर में, और वॉर के लिए सोल्जर चाहिए थे। तो यही मर्द, इन्हीं को कहा गया कि आपको यहाँ पर लड़ाई में लड़ना है, ठीक है। So entire societies were also recognise for war. War में उनको भेजा गया। As men went to battle, जब मेन गए लड़ने के लिए बैटल में, women stepped to undertake jobs, women को यहां पर जॉब्स करनी पड़ी। तो यहां पर जो समझ में आया कि अब इस लड़ाई को लड़ने के लिए, ये लड़ाई जो हो रही थी यहां पर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, उसको लड़ने के लिए ब्रिटेन को चाहिए थे पैसे। मैंने आपको नेशनलिज्म इन इंडिया में बताया था कि वॉर की वजह से क्या इंप्लीकेशन था। वॉर की वजह से इंप्लीकेशन ये था कि डिफेंस एक्सपेंडिचर बढ़ गया था, और डिफेंस एक्सपेंडिचर को फाइनेंस करने के लिए वॉर लोन्स लिए गए थे। याद करो चैप्टर नंबर टू जब मैं आपको पढ़ा रहा था, वही मैंने बताया था कि ब्रिटेन को अपने डिफेंस एक्सपेंडिचर फाइनेंस करने के लिए वॉर लोन्स लेने पड़े थे। तो यहां पर वही लिखा है कि ब्रिटेन ने क्या किया, बहुत सारा पैसा जो है वो बोरो किया। किससे? यूएस से बोरो किया, अमेरिका से बोरो किया। तो जो अमेरिका अभी वॉर से पहले जो एक इंटरनेशनल डेटर था, इंटरनेशनल तरीके से वो मतलब कर्ज में रहता था, कर्जदार था, अब उसने क्या किया, चूंकि यूएस ने पैसा दिया था ब्रिटेन को, तो अब वो यूएस क्या हो गया था, इंटरनेशनल क्रेडिटर में कन्वर्ट हो गया। क्रेडिटर मतलब जो पैसा दे रहा है, क्रेडिट कर रहा है, लोन दे रहा है, और डेटर मतलब कर्जदार हो गया। तो यहां पर जो यूएस था अब वो क्या हो गया, यूएस एक इंटरनेशनल डेटर से इंटरनेशनल क्रेडिटर यहां पर बन गया था। तो देखो कैसे वॉर ने ट्रांसफॉर्म कर दी। सिंपल सी कहानी क्या है? सिंपल सी कहानी ये है सर कि ब्रिटेन था, ब्रिटेन को लड़ाई लड़नी थी, जगह जगह उसने अपनी कॉलोनी बना रखा था, इंडिया को बना रखा था, खर्चे बहुत हो रहे थे, एक तो दूसरे कंट्री पे कब्जाए बैठे हो, उसको चलाने का तुमको पैसा चाहिए, ऊपर से तुम लड़ाई भी लड़ रहे हो। कभी भी जिंदगी में कभी भी दो फ्रंट्स पे एक साथ मत लड़िएगा, never you should fight on two fronts. आप ऑलरेडी तैयारी कर रहे हैं यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की, इस वक्त अपने सामने कोई दूसरा फ्रंट मत खोलिएगा जिससे आपको लड़ना पड़ जाए। ये सीख है आपकी। ये यहां पर देखिए यही हुआ, आप ऑलरेडी कॉलोनिज्म जगह जगह कॉलोनी बना के बैठे हो, उन कंट्रीज को आपको चलाना है, और ऐसे सिनेरियो में आपने वर्ल्ड वॉर स्टार्ट कर दी। बात समझ रहे हैं? तो यहां पर ये ये गलती, यही गलती आपको देखोगे हिटलर ने करी थी। Already you are facing the bombings from one side और आपने अपना दूसरा फ्रंट भी खोल दिया। समझ में आ रहा है? तो ये नहीं करना है। तो ब्रिटेन ने क्या किया, ब्रिटेन ने यहां पर लोन लिए यूएस से। यूएस भाई साहब जो अभी तक कर्जदार होते थे उसने पैसा दिया ब्रिटेन को, तो यूएस एक क्रेडिटर हो गए और ब्रिटेन क्या हो गया, एक डेटर हो गया। ठीक है ना। तो ये इंटरनेशनल डेटर डेट में आ गया और यूएस एक क्रेडिटर हो गया। समझ में आ रहा है? अब ब्रिटेन डेट में आ गया, कर्ज में है। लड़ाई के बाद अब जाहिर सी बात है आपने इतनी बड़ी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर लड़ी। जब ये फर्स्ट, मैं सब बताऊं क्या हुआ, जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर लड़ी गई थी तो लोगों को लगा, अगस्त में शुरू हुई थी, अगस्त 1914, अगस्त 1914 में यहां पर वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हुई और लोगों को लगेगा, लगा था अरे भैया मैक्सिमम क्रिसमस तक मैरी क्रिसमस करे खत्म कर देंगे वॉर को, लेकिन वॉर जो है चार साल चली। समझ में आ रहा है, चार साल वॉर चली। तो ब्रिटेन की चार साल के बाद वो हालात हालत नहीं थी कि ये कंट्री पे, इंडिया जैसे कंट्री पे अपनी कॉलोनी बना के रख पाते उतनी मजबूती से वापस से, वो नहीं हो पाया। इमेजिन करिए ना भाई, अब वो फाइनेंशियल कंडीशंस नहीं है भाई, कोई भी काम करना है तो उसके लिए पैसा चाहिए, और अब पैसा अमेरिका ब्रिटेन के पास नहीं था इतना, समझ में आ रहा है। तो उतना अच्छा कंट्रोल जो है ब्रिटेन का अब इंडिया के ऊपर नहीं हो सकता था, या फिर अब ये कह सकता हूं कि ब्रिटेन जो है वो एक बहुत बड़ी क्राइसिस फेस कर रहा था, अब उसका कंट्रोल उतना इंडिया या जापान के ऊपर नहीं हो सकता था। ब्रिटेन उस तरह से वापस रिकैप्चर चीजें नहीं कर पाया। भाई सोचो ना, ब्रिटेन है वो लड़ रहा है, आप वॉर में इतना पैसा खर्चा कर दिए, आप वॉर की तरफ सारा ध्यान लगाए हो, तो जाहिर सी बात है इंडिया और जापान उस वक्त ग्रो हो रहे थे। इंडिया में गांधी जी आ चुके थे, गांधी जी यहां पर प्रोटेस्ट शुरू कर चुके थे, जगह जगह चीजें चल रही थी। ये बात है कि नहीं, सच है कि नहीं? हाँ सर। तो भाई जाहिर सी बात है ब्रिटेन वो स्टेप्स यहां पर वो उस तरह से यहां पर स्ट्रांगली वापस नहीं आ पाया वॉर के बाद। So Britain after the war found it difficult to recapture its earlier position of dominance, उस तरह से नहीं कर पाया। एंड ब्रिटेन के ऊपर बहुत बड़ा बर्डन था किसका? डेट्स का। अब ब्रिटेन कर्जदार भी हो गया है, समझ रहे हो आप बात को कि इंडिया का इंडिपेंडेंस स्ट्रगल भी क्यों थोड़ा आसान होता चला गया, क्योंकि ब्रिटेन एक तरफ कर्जदार होता चला, कर्ज कर्ज में डूब गया था और उसको वो कर्ज भी फाइनेंस करने थे, इसीलिए ऐसे वो कर्ज फाइनेंस करने की वजह से वो इंडियंस के ऊपर भी अपना अत्याचार बढ़ा रहा था, और वही चीज अब इंडियंस यहां पर उसको बेयर नहीं कर पा रहे थे, वो भी यहाँ पर रिटेलिएशन देखने को मिला था। बात समझ में आ गया? Rise of mass production and consumption. अब इस पॉइंट को बहुत आसानी से अच्छे समझ लेना, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। राइज ऑफ मास प्रोडक्शन होना शुरू होता है। देखो ब्रिटेन को तो रिकवरी करने में बड़ी प्रॉब्लम हुई, लेकिन यूएस की रिकवरी में क्या हुआ? यूएस की रिकवरी में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है मास प्रोडक्शन का और मास कंजम्पशन का। एक व्यक्ति था जिनका नाम था हेनरी फोर्ड। फोर्ड की गाड़ियां बनाते हैं वो, पता ही आपको, हेनरी फोर्ड, फोर्ड की गाड़ियां बनाई। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा कि भाई मास प्रोडक्शन, अब देखो सिंपल चीज है, आसान भाषा में समझा रहा हूं, अगर प्रोडक्शन बढ़ेगा, अगर इंडस्ट्रीज के अंदर प्रोडक्शन बढ़ा तो प्रोडक्शन कैसे बढ़ा पाओगे, कैसे बढ़ाओगे प्रोडक्शन? जब आप ज्यादा लोगों को नौकरियां दोगे। तो क्या हुआ, एम्प्लॉयमेंट बढ़ा। क्या हुआ, एम्प्लॉयमेंट बढ़ गया। जब एम्प्लॉयमेंट बढ़ा तो उससे क्या हुआ, लोगों की इनकम बढ़ी। जब इनकम बढ़ी तो क्या हुआ, लोगों ने डिमांड करा।
जब इनकम है, पैसा है तो लोग डिमांड करेंगे, जब डिमांड करेंगे तो और प्रोडक्शन बढ़ेगा, और प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए और एम्प्लॉयमेंट बढ़ाया गया, और एम्प्लॉयमेंट करने मिला तो और इनकम बढ़ी लोगों की, और इनकम बढ़ी तो लोगों ने और डिमांड करी। ये था concept of mass production and mass consumption जो कि यहां पर हेनरी फोर्ड ने शुरू किया। अब जरा समझिएगा हेनरी फोर्ड ने किया क्या, देखो कितना बढ़िया दिमाग लगाया उसने। उसने started using the assembly line method adapted from Chicago slaughter house. अब देखो असेंबली लाइन मेथड यहां पर एक आसान सी भाषा में ही समझ लो, बहुत टेक्निकलिटीज में आपको जाने की जरूरत नहीं है। देखो क्या, adapted from the Chicago slaughter house. अब देखो स्लॉटर हाउस क्या होता है, बूचड़ खाना, जहां पर जानवर काटे जाते हैं। अब वहां क्या हो रहा है, वहां पर क्या हो रहा है, मशीन से चीजें चल रही हैं, कट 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 कटती जा रही हैं। अगर यही चीज मैनुअली इंसान को करना पड़े तो इंसान काटेगा फिर बैठ जाएगा, हाँ भाई थक गए बैठे हुए हैं, है ना। लेकिन अगर वही चीज मशीनिस्टिक नेचर में होगी तो कोई भी इंसान ढीला नहीं पड़ सकता, क्योंकि अगर आप ढीले पड़ गए चीज आगे निकल जाएगी। तो यहां पर आप देख रहे हो, ये आप देख रहे हो कैसे चीजें हो रही हैं। मतलब एक चीज अगर चल के आ रही है, एक चीज चल के आ रही है तो वहां पर आपको उस पर काम कर देना है। आप ये नहीं कह सकते थक गया भैया इसको निकल जान दो, फिर दोबारा घूम के आएगा फिर कर देंगे, ऐसा नहीं हो सकता। चीजें जो है एकदम मशीनिस्टिक लाइन में चल रही हैं। अगर जैसे होता है ना भैया, आप देखोगे मैकडी बर्गर बन रहा है तो पहले ये होगा, फिर ये होगा, फिर ये होगा, ये होगा, चीजें चलती चली आएंगी, एक सीरीज में चीजें होती हैं, आप कुछ आगे पीछे नहीं कर सकते। उसने यही दिमाग लगाया, उसने कहा अगर मैं असेंबली लाइन फॉलो करूंगा उससे क्या होगा कि अभी तक जो लोग बैठ गए, थक गए हैं साहब, नहीं कर पा रहे हैं अब, तो वो नहीं कर सकते ये। अगर उस वक्त पहिए लगने हैं तो पहिए लगने हैं, उस वक्त उसमें नट कसना है तो कसना है, आप छोड़ नहीं सकते। समझ रहे हो बात को कि भैया कार बन रही है, अब कार असेंबली लाइन ही बन रही है, तो एक सिस्टम है, एक एक मशीनिस्टिक सिस्टम चल रहा है। भाई अगर गेट का पाना कसना है उस वक्त तो कसना है, अगर गाड़ी आगे निकल गई तो पाना कसना नहीं, कस नहीं पाएगा, वहां पर मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट हो जाएगा। तो हेनरी फोर्ड ने यहां पर असेंबली मेथड को यहां पर अडॉप्ट किया। बात समझ में आ गई? आसान भाषा में समझने की बात आ रहा हूं कि क्या उसने किया और इससे क्या हुआ। असेंबली असेंबली लाइन से उसने अपने वर्कर्स पर यहां पर क्या किया, वर्कर्स पर शिकंजा कस लिया और उसको यहां पर अपने मुट्ठी में कर लिया। तो आपको क्या लगेगा, वर्कर्स काम करते रहेंगे चुपचाप बैठ के? वर्कर्स ने कहा भैया हम नहीं करेंगे, पागल बना दिया तुमने हमको, मशीन थोड़ी है। तो हेनरी फोर्ड ने कहा कोई बात नहीं, इधर आओ, वेज डबल। तो उसने लुभा लिया लोगों को। अच्छा, लोगों ने कहा दे, ले, दे, वेज डबल कर दी मेरी, सौ रुपए कमा रहा, दो सौ रुपए कमाएंगे। अरे लोगों ने कहा अरे बहुत बढ़िया, हेनरी फोर्ड तो बहुत बढ़िया इंसान है, मैं इसके लिए जान भी दे दूंगा। तो लोगों ने फिर और काम किया। इससे हुआ क्या कि जब मास प्रोडक्शन हो रहा है, आप सोचो कि आप अगर कोई एक चीज प्रोड्यूस करोगे तो आपको खर्चा खर्चा ज्यादा लगेगा, लेकिन आप उसका मास प्रोडक्शन करोगे, ज्यादा चीज प्रोड्यूस कर रहे हो, तो ऑब्वियस सी बात है फिर उतना खर्चा आपको नहीं लगना है।
बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? एक आदमी अगर एक कार बना रहा होगा तो अगर ज्यादा प्रोडक्शन करोगे तो जो होता है एक आदमी दो कार बना दे, दो कार बनाने लग जाए, पैसा उतना ही लगेगा, काम उतना ही कर रहा है, मशीन से काम हो रहा है, जल्दी हो रहा है। तो यहां पर जो लोग थे उन पे शिकंजा तो कसा, लेकिन वो विड्रॉ कर गए कि भैया हम ऐसे काम नहीं कर सकते। तो उन्होंने कहा, हेनरी फोर्ड ने कहा डबल वेजेस, तो लोग काम करने को तैयार हो गए कि वाह यार पैसा डबल कर दिया, अब तो हम काम करें, बेच जाएंगे, एकदम लेट जाएंगे हेनरी फोर्ड के सामने हम, तो क्या काम कर दिया तुमने हमारे लिए। हेनरी फोर्ड कहता है कि मैं इस अपने डिसीजन को, मे बी मैं कभी आने वाले टाइम पे ये कह देता कि ये मेरा बेस्ट डिसीजन है कॉस्ट कटिंग का। वो कह रहा है कॉस्ट कटिंग है ये, कैसे? आपने डबल वेज कर दी, लेकिन सोचो कि आदमी एक काम कर रहा है, वेज ले रहा है, आप उसकी पगार डबल कर रहे हो, लेकिन ये सोचो कि आपने उसी आदमी से एक की जगह चार काम करवा लिए। आप वेज डबल कर रहे हो उसकी, लेकिन काम उससे चार गुना करा ले रहे हो, है ये नहीं? तो फायदे में था। इसको बोल रहा है कॉस्ट कटिंग, डबल वेज करना कॉस्ट कटिंग हो गया। अगर डबल वेज नहीं करते तो शायद कॉस्ट कटिंग नहीं हो पाती, कार महंगी पड़ती। बात समझ में आ रही है? ये चीज यहां पर पूरी आसान भाषा में यहां पर यही लिखा हुआ है, ठीक है, इसको आप पढ़िएगा, कुछ और नहीं लिखा हुआ है। तो Fordist industrial practices soon spread in the US and Europe. अब जो फोर्ड ने तरीका अपनाया वो यूएस और यूरोप में फैलने लग गया, और यही चीज फैली, हमको रेफ्रिजरेटर बनानी है तो फ्रिज बनने लगी, वॉशिंग मशीन हो गया, ये सब चीजें बूम आ गया। और ये बूम कब आया? जब घर बनने लग गए। ये कब आया? जब होम्स बनने लग गए, घर बनने लग गए, तो ये आ गया। Finance once again by loans, ठीक है। The housing and consumer boom of 1920s created the basis of prosperity in the US. बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? ठीक है ना। तो the housing and consumer boom, तो हाउसिंग बूम आ गई, यानी घर बहुत बनने लग गए, कंज्यूमर बूम आ गया, लोग कंज्यूम करने लग गए बाय 1920s। इसके क्या हुआ, यूएस में प्रॉस्पेरिटी आ गई। समझ में आ रहा है यूएस क्यों प्रॉस्परस हो रहा था और कैसे उसने फिर, आप समझ सकते हो क्यों फिर वो और दुनिया में लोगों को लोन दे पा रहा था, क्योंकि वो प्रॉस्पेरिटी वहां पर आ रही थी। ब्रिटिश नहीं कर पाया ये चीज। US became the largest overseas lender, prosperity आ गई ना मास प्रोडक्शन और मास कंजम्पशन के जरिए, ठीक है ना। इन 1923 यूएस ने रेज्यूम कर दी, एक्सपोर्ट करने लग गया US to the rest of the world. सोचिए आप यूएस कहां से कहां पहुंच गया। वॉर टाइम ट्रांसफॉर्मेशन हम यहां पर ये पढ़ रहे हैं। अब आता है ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन। कहानी समझिएगा, बस बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है, कुछ नहीं है। ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन, घबराने की जरूरत नहीं है। देखो पहले तो समझो कि डिप्रेशन क्या है। डिप्रेशन दोस्तों एक ऐसा सिनारियो है, एक ऐसा सिनारियो है जिसमें इकोनॉमी जो है वो ड्रास्टिकली बहुत गिर जाती है, ठीक है। अब इकोनॉमिक डिप्रेशन के क्या रीजंस थे वो मैं आपको यहां बताऊंगा, कई सारे रीजंस, लेकिन जरा हम समझते हैं कैसे हुआ। देखो period of economic decline, great economic depression, बहुत इकोनॉमिक डिक्लाइन, इकोनॉमी गिरने लगती है। क्या हुआ आप देखो, ये उन्नीस सौ उनतीस के आसपास से शुरू होती है इकोनॉमी गिरना और 1930 के मिड तक लगभग ये चलता है।
अब हुआ क्या, डिक्लाइन हुआ प्रोडक्शन में, डिक्लाइन हुआ एम्प्लॉयमेंट में, डिक्लाइन हुआ इनकम्स में, डिक्लाइन हुआ trade में, हर चीज में डिक्लाइन होने लगा। अब इमेजिन करिए ऐसा क्यों हुआ, जरा समझिएगा, बहुत सिंपल सी भाषा है। देखो ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन के रीजन क्या हुआ है, समझना जरा बात को। यहां पर क्या हुआ दोस्तों कि एक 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 पॉइंट बता रहा हूं, फिर तुम समझ जाओ क्या है। जैसे मान लीजिए जब वॉर चल रही थी, वॉर इज गोइंग ऑन, ठीक है, जब वॉर चल रही है तो जैसे वीट का प्रोडक्शन है, वीट इधर लिख लेते हैं, यहां पर कुछ इशू आ रहा है। वीट वॉर के टाइम पे अगर मैं बात करूं कि वीट जो है उसकी डिमांड क्या थी, उसकी डिमांड बढ़ रही थी, ठीक है, तो उसकी डिमांड फुलफिल करने के लिए खाली वो कंट्री में इतना प्रोडक्शन नहीं हो पा रहा था। तो countries like Canada, countries like America, इन सब जगह भी क्या हुआ, प्रोडक्शन स्टार्ट हो गया, समझना काहे के लिए, ताकि इस डिमांड को मीट किया जाए, ठीक बात है। लेकिन जब वॉर खत्म हो गई तो जाहिर सी बात है अब डिमांड कम हो जाएगी ना, लेकिन प्रोडक्शन कम नहीं किया इन लोगों ने उस वक्त। तो क्या हुआ, there was a glut of wheat, glut, glut मतलब एक बहुत ज्यादा वीट का प्रोडक्शन हो गया, लेकिन अब डिमांड ही नहीं थी, खरीदने वाले लोग नहीं थे। समझना बात क्या हुई, बहुत इंपॉर्टेंट बात कह रहा हूं यहां पर। देखो वॉर टाइम में वीट की डिमांड बढ़ गई, क्योंकि अनाज भाई डिमांड बढ़ गई, वॉर का टाइम चल रहा है, खर्चे ज्यादा होने लगे, तो वीट की डिमांड बढ़ गई। और उस वीट की डिमांड को फुलफिल करने के लिए दूसरे कंट्रीज भी प्रोड्यूस करने लग गए, कनाडा हो गया, अमेरिका हो गया, सब प्रोड्यूस करने लगे, ऑस्ट्रेलिया हो गया, प्रोड्यूस करने लगे। लेकिन जब यहां पर वॉर खत्म हो गई तो वापस ये तो प्रोड्यूस, अब ये जो जहां पर जैसे वॉर हो रही है तो वो कंट्री तो अपना प्रोड्यूस कर ही रहा है, लेकिन अब कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, ये सब कंट्री से प्रोडक्शन हो रहा है, तो क्या हो गया, वीट का ओवर प्रोडक्शन हो गया। मार्केट में वीट बहुत ज्यादा है लेकिन अब खरीदार नहीं है इतने, तो क्या हो गया, वीट का ग्लट हो गया, मतलब जब्बा वाले यहां पर वीट जो है बन गया, जिसकी वजह से क्या हुआ कि सप्लाई तो बहुत है लेकिन डिमांड नहीं है, तो प्राइसेस क्या हो गए, गिर गए। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? बात समझ में आ गई। एग्रीकल्चर की फील्ड में क्या हुआ, किसानों को लगा कि भैया हम अगर 100 क्विंटल यहां पर उगा रहे हैं, 100 क्विंटल हम गेहूं उगा रहे हैं, तो हमको कितना मिल रहा है, फॉर एग्जाम्पल हम दस हजार रुपए कमा पा रहे हैं, जैसे एग्जाम्पल ले रहा हूं मैं। तो उनको लगा कि अच्छा एक काम करते हैं फिर, भाई वैसे ही दाम गिर गए थे ना, डिमांड नहीं है, 100 क्विंटल कमाए खाली दस हजार रुपए कमा पा रहे हैं, तो उनको लगा काम करते हैं हम 200 क्विंटल प्रोड्यूस करेंगे तो हमारी इनकम बढ़ जाएगी। पर उनकी ये समझ गलत थी, क्योंकि 200 क्विंटल बढ़ाने पे क्या हुआ कि और ग्लट बढ़ गया, जब और गेहूं आ गया तो और प्राइसेस गिर गए, इनको और उसके दाम मिले ही नहीं, जो सोच रहे थे वो मिले ही नहीं इनको। तो ये एक रीजन बना ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन का। बात समझ में आ गया, reason for great economic depression. पहला, एग्रीकल्चर का ओवर प्रोडक्शन होना, एग्रीकल्चर गुड्स प्राइसेस डिक्लाइन कर गए, फार्मर की इनकम क्या होगी उसके, उसकी वजह से वो डिक्लाइन कम हो जाएगी। इन पैनिक उन फार्मर्स ने सोचा कि हम और प्रोडक्शन करते हैं, प्रोडक्शन उन्होंने अपना इंक्रीज कर दिया, इससे क्या होगा, मोर प्राइसेस डिक्लाइन हो गए। भाई प्रोडक्शन बढ़ गया लेकिन अभी भी खरीदार नहीं थे मालिक, खरीदार नहीं थे अभी भी। बात समझ में आ गया क्यों हो गया ऐसा? बात समझ में आ गया ना क्यों? वॉर की वजह से। वॉर टाइम ट्रांसफॉर्मेशन पढ़ रहे हैं हम लोग कि उस वक्त तो डिमांड थी तो प्रोड्यूस किया, बाकी लोग भी प्रोड्यूस करने लगे, लेकिन वॉर के बाद उस चीज की डिमांड उतनी नहीं रह गई। तो लोगों की आदत हो गई थी ना वॉर के टाइम पे, चार साल वॉर चली, लोगों को आदत हो गई। पहले जो वॉर से पहले पचास रुपए की सैलरी थी, लेकिन वॉर के वॉर के टाइम आते आते उनकी सैलरी दो सौ रुपए हो गई थी, सैलरी चार गुना हो गई। लेकिन अब क्या हुआ वॉर के बाद जब ग्लट हो गया, खरीदार कोई नहीं, फिर से सैलरी पचास रुपए में आ गई, पचास रुपए से भी कम हो गई, अब तो बीस पच्चीस रुपए सैलरी बची, क्योंकि बहुत ज्यादा वीट ग्लट हो गया था। तो अब क्या करें? तो वॉर की वजह से ये डिप्रेशन देखने को मिला और उसका इंपैक्ट एग्रीकल्चर देखने को मिला। फिर withdrawal of US loans, US में जो लोन दिए थे उन्होंने कहा भैया लोन वापस करो मेरा। तो दूसरे कंट्रीज वाले लोग जिन्होंने यूएस से लोन लिया था उन्होंने क्या किया, यूएस से लोन लिया, मान लीजिए फॉर एग्जांपल मैं कंट्री कहता हूं कंट्री एक्स, उसने यूएस से लोन लिया, अब उसने लोन लेकर अपने यहां प्रोडक्शन स्टार्ट कर दिया किसी चीज का, लेकिन अब यूएस ने कहा मेरा लोन वापस करो। तो भैया जब लोन वापस करेंगे तो ये प्रोडक्शन चल रहा था ये कैसे चलेगा, ये भी डिक्लाइन हो गया। जब यहां डिक्लाइन हुआ प्रोडक्शन तो इसमें काम करने वाले लोग अनएम्प्लॉयड हो गए, उनकी इनकम बैठ गई, उनकी इनकम बैठ गई तो डिमांड नहीं करेंगे वो। तो ये था इकोनॉमिक डिप्रेशन, जहां पर क्या हो रहा था, decline in the production, decline in the employment, decline in the incomes and decline in the trade. History है लेकिन इकोनॉमिक्स चल रही है। बात समझ में आ गया, clear? And third reason, US doubling the import duties. अब यूएस को लगा, थर्ड रीजन क्या था इकोनॉमिक डिप्रेशन का, यूएस को लगा कि बाहर का सामान जो हमारे यहां आ रहा है वो नहीं आना चाहिए, ताकि हमारे यहां जो प्रोडक्शन हो रहा है वो डिमांड सप्लाई मैच करे, और अगर और आ जाएगा तो जाहिर सी बात है हमारे यहां की चीजें नहीं बिकेंगी और ग्लट हो जाएगा, इसलिए उन्होंने बाहर से आने वाली चीजों पे इंपोर्ट ड्यूटी को डबल कर दिया। ये एक भी रीजन बन गया, reason for the great economic depression. I hope ये पॉइंट यहां पर सबको क्रिस्टल क्लियर किया हो गया होगा। India and the great economic depression. अब आप इंडिया पे भी डेफिनेटली इसका इंपैक्ट देखने को मिलेगा ही मिलेगा, कुछ इसमें कहने वाली बात नहीं है। हुआ भी यही, यहाँ के फार्मर्स के साथ यही हुआ, सेम चीज। Export of agriculture goods early nineteen century, exporter of agriculture goods, हम एग्रीकल्चर गुड्स को क्या करते थे, एक्सपोर्ट कर रहे हैं, यानी कि हम रॉ मटेरियल को एक्सपोर्ट कर रहे हैं, है कि नहीं। And importer of manufactured goods, और जो गुड्स मैन्युफैक्चर हो चुके हैं उसको हम ले रहे हैं, यानी फिनिश गुड्स को हम ले रहे हैं। हो रहा है कि नहीं हो रहा? Early nineteen century. So India's export जो था इस ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन के टाइम पे और इंपोर्ट दोनों ही क्या हो गया, आधा हो गया। हम अब एक्सपोर्ट भी हाफ कर रहे थे और इंपोर्ट भी हम आधा कर रहे थे। बिटवीन 1928 से लेकर 1934 तक वीट प्राइसेस इन इंडिया जो हो 50% से डाउन हो गए। और समझ में आ गया रीजन क्या था? यही वाला रीजन था।
क्लियर हो रहा है? वॉर वाला रीजन। एग्रीकल्चर प्राइसेस बहुत शार्पली गिर गए। Colonial government refused to reduce the revenue demands. अब एग्रीकल्चर प्राइसेस गिर गए, किसानों की इनकम आधी हो गई, जितना वो प्रोड्यूस कर रहे थे इनको मिल रहा था एक्सपोर्ट करके या जो भी उनको जितना मिलता था, अब वो आधा हो गया। तो एग्रीकल्चर प्राइसेस गिरे, उनकी इनकम आधी हो गई। भाई अगर मान लीजिए एग्रीकल्चर प्राइसेस हाफ हो, इतने गिर गए तो इनकम भी इतनी गिर गई। अब जब इनकम गिर गई, लेकिन जो अंग्रेज थे उन्होंने अपना रेवेन्यू डिमांड कम नहीं किया। अंग्रेज रेवेन्यू मांगते थे, मैंने आपको कल नेशनलिज्म इन इंडिया में पढ़ाया कैसे खेड़ा में मांग रहे थे, है ना। उन्होंने अपनी रेवेन्यू डिमांड्स को नहीं गिराया। जब रेवेन्यू डिमांड्स को नहीं गिराया तो भैया कहाँ से पैसा देंगे वो किसान वाले, उनकी इतनी इनकम ही नहीं हो रही है तो पैसा कहाँ से देंगे, वो पैसा नहीं दे पाए। कॉलोनियल गवर्नमेंट रिफ्यूज करा कि हम रेवेन्यू रिड्यूस नहीं करेंगे। इससे क्या हुआ, अब पीजेंट्स ने, भाई जाहिर सी बात है लोन लिया था, वापस कैसे करेंगे, तो उनकी जो भी सेविंग्स थी वो उन्होंने दे दिया अंग्रेजों को। उन्होंने अपनी मॉर्टगेज, मॉर्टगेज लैंड, जो, जो लैंड मॉर्टगेज थी अंग्रेजों को, जो वो दे दी मॉर्टगेज लैंड। फिर उन्होंने वो सब बेच दिया अपने उनके पास था, जैसे ज्वेलरी, प्रेशियस मेटल्स, ये सब चीज़ें अंग्रेजों को दे दी। और अंग्रेजों ने उठा के, बड़े कमीने लोग थे, उन्होंने उठा के क्या किया, उनको उठा के एक्सपोर्ट कर दिया, बाहर चला गया इंडिया का गोल्ड। जो बेचारे लोग यहाँ पर, जो उनके पास है नहीं पीजेंट्स के पास कुछ, जो, जो भी जमीन थी वो मॉर्टगेज हो गई, जो जेवर थे थोड़े बहुत लोगों के पास वो दे दिए अंग्रेजों को उठा के। बात समझ में आ रही है? और अंग्रेजों ने उठा के उसको बाहर फेंक, बाहर दे दिया, एक्सपोर्ट कर दिया, पैसा कमा लिया। India became an exporter of precious metals like gold. John Keynes ने कहा कि Indian gold export promoted the global economic recovery. ये तो इंडिया का गोल्ड एक्सपोर्ट था जिससे इकोनॉमिक रिकवरी हुई कुछ, है ना, क्योंकि चीजें आ गई, पैसा आया। महात्मा गांधी ने इसी टाइम पे सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट लॉन्च कर दिया था, जब ये इकोनॉमिक डिप्रेशन था 1931 में लॉन्च कर दिया था, तो उसका इंपैक्ट भी यहां पर पड़ा अंग्रेजों के ऊपर। Last we come on to the rebuilding a world economy, the post war era. अब देखो यहां पर क्या हो रहा है, post war era, second world war के बाद की बातें हो रही है। अब किस तरह से चीजें मैनेज करेंगी, देखो एक्सिस पावर्स और एक तरफ एलाइज थे, यहां पर लिखा है पहले से, एक्सिस पावर्स थे और एलाइज थे। एक्सिस पावर्स में मेनली आप देखोगे नाजी, नाजी पार्टी जर्मनी में रूल कर रही थी, मैंने आपको नाजिज्म एंड राइज ऑफ हिटलर में पढ़ाया था। जापान एंड इटली एक तरफ थे, इन्होंने ट्रिपार्टाइट अपना पैक्ट कर लिया था, तीनों कंट्रीज थे। और इधर आपका ब्रिटेन, फ्रांस, सोवियत यूनियन था। बाद में यूएसए जो पहले अलूफ था, वर्ल्ड में वॉर में नहीं आना चाहता था, वो सीख मिल चुकी थी उसको फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से, लेकिन उसको आना पड़ गया, मजबूरी पड़ गई। यूएसए भी यहाँ पर वर्ल्ड वॉर में ज्वाइन कर जाता है। 60 मिलियन पीपल और अबाउट 3% ऑफ द वर्ल्ड्स 1939 पॉपुलेशन इस वर्ल्ड वॉर के बाद मर गई, मतलब वर्ल्ड वॉर में मरी। बात समझ में आ रहा है? इतना कुछ यहां पर आपको देखने को मिला। Post war settlement and Bretton Woods institutions, very very important.
अब देखो यहाँ क्या हुआ, समझना जरा बात को। पोस्ट वॉर सेटलमेंट कैसे हुआ, जब वॉर खत्म हुई तो सेटलमेंट कैसे किया गया चीजों का, और ये ब्रेटन वुड इंस्टीट्यूशंस क्या है जरा समझते हैं। देखो आफ्टर वर्ल्ड वॉर टू, जब वर्ल्ड वॉर टू खत्म हुई, economist and politicians drew two key lesson, दो की बातें उन जो इकोनॉमिस्ट थे उनको समझ में आई। पहला, mass production can not be sustained without mass consumption. तो अभी बताया जैसे यूएस में क्या हुआ था, मास प्रोडक्शन एंड कंजम्पशन की बात हो रही है, लेकिन एक बात उनको समझ में ही आई कि भाई मास प्रोडक्शन से खाली कुछ नहीं हो सकता, आपने मास प्रोडक्शन कर देंगे तो दिक्कत क्या आ जाएगी, डिमांड नहीं है, डिमांड ही नहीं है उस चीज की, तो क्या फायदा प्रोड्यूस करने का। तो मास प्रोडक्शन अगर कर रहे हो तो मास कंजम्पशन भी करना पड़ेगा, पहली चीज तो ये, भाई जाहिर सी बात है ना, mass production can not be sustained without mass consumption. तभी सस्टेन हो सकता है जितना प्रोड्यूस हो रहा है मास मास लेवल पे उतना कंज्यूम हो जाए। Need for high and stable income जरूरी हो गई है। इसका मतलब अभी तक अनस्टेबल इनकम है लोगों की, भाई इनकम अच्छी है, लोगों ने डिमांड किया, प्रोडक्शन बढ़ गया। कल को अगर इनकम कम हो गई, अनस्टेबल इनकम थी, कम हो गई इनकम, तो जाहिर सी बात है फिर वो क्या करेंगे, फिर डिमांड नहीं करेंगे। तो आप तो प्रोड्यूस ज्यादा कर रहे हो ना, आप तो मास प्रोडक्शन कर रहे हो, लेकिन फिर मास कंजम्पशन नहीं हो पाएगा अगर इनकम स्टेबल नहीं है तो। इसका मतलब अगर लोगों की इनकम स्टेबल हो जाए तो वो मास अपना कंजम्पशन उसी हिसाब से रखते रहे, हमेशा करेंगे, है कि नहीं। दूसरा, markets alone could not guarantee full employment, और मार्केट्स ये गारंटी नहीं कर सकते फुल एम्प्लॉयमेंट। फुल एम्प्लॉयमेंट तो हर वक्त एम्प्लॉयमेंट मिलेगा आपको, फुल एम्प्लॉयमेंट है, सबको एम्प्लॉयमेंट हो जाएगा, तो ये मार्केट गारंटी नहीं कर सकता। आज नौकरी में कल को नहीं हो सकते हैं, होता ही है। ये चीज सीखा। दूसरा, countries economic links with the outside world बहुत जरूरी है। कंट्री का आउटसाइड वर्ल्ड के साथ लिंक कितना ही बहुत जरूरी है। To achieve the goal of full employment, अगर फुल एम्प्लॉयमेंट अचीव करना है, ये टारगेट हो जाए, कंट्री में ऐसा हो जाए, government should have power to control flows of goods and capital labour. तो सरकार को ये कंट्रोल करना जरूरी है, सरकार के पास ये कंट्रोलिंग पावर होनी चाहिए कि वो फ्लो ऑफ गुड्स को रेगुलेट कर पाए, कैपिटल को रेगुलेट कर पाए और लेबर को रेगुलेट कर पाए। <clears throat> ये दो लर्निंग्स जो है इन इकोनॉमिस्ट और पॉलिटिशियंस को वर्ल्ड वॉर टू के बाद समझ में आई, ठीक है ना। तो इस चीज को, इन दो ऑब्जेक्टिव्स को फुलफिल करने के लिए कि मास प्रोडक्शन हो और मास कंजम्पशन भी हो, कैसे होगा अगर लोगों की इनकम स्टेबल होगी, और दूसरा खाली अकेले मार्केट्स जो है, और पहले में ही कि मार्केट्स अकेले फुल फुल एम्प्लॉयमेंट गारंटी नहीं कर सकते। कभी भी आप नौकरी से निकल जाते हो प्राइवेट सेक्टर के अंदर, तो मार्केट नहीं कर सकता आपको ये, ठीक है ना। समझ में आ रही है बात। प्रिजर्व इकोनॉमिक स्टेबिलिटी, तो जो दो ऑब्जेक्टिव्स थे यहां पर जो इनको समझ में आए, टू की लेसन्स, तो एक तो ये समझ में आया कि हमको इकोनॉमिक स्टेबिलिटी बनानी है, प्रिजर्व करनी है, और दूसरा हमको फुल एम्प्लॉयमेंट देना है इंडस्ट्रियल वर्ल्ड में।
कि लोग निकल ना जाएं जल्दी आसानी से, पता चला नौकरी से निकाल दिया, एम्प्लॉयमेंट रहे। और दूसरा इकोनॉमिक स्टेबिलिटी रहे। वो कब रहेगी? जब इनकम की स्टेबिलिटी होगी। ये कब स्टेबिलिटी मिलेगी आपको, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी? जब इनकम की स्टेबिलिटी होगी, ठीक है ना। So framework agreed upon the United Nations Monetary and Financial Conference. तो भैया यहां पर ये एग्रीमेंट इस पे किया गया, United Nations Monetary and Financial Conference यहां पर हुई जुलाई 1944 में। कहां पर हुई ये? ब्रेटन वुड्स में हुई, ठीक है ना। ये कहां पर है? इन न्यू हैम्पशायर यूएसए। और इस जगह यहां पर जो ये मीटिंग होती है दोस्तों, यहां पर बना ब्रेटन वुड्स इंस्टीट्यूशंस। इस ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस हुई, जो ब्रेटन वुड्स में कॉन्फ्रेंस हुई, तो यहां पर ब्रेटन वुड इंस्टीट्यूशंस बने। ये Bretton Wood institutions twin institutions थे। ट्विन इंस्टीट्यूशंस क्या क्या? पहला आईएमएफ बना दिया गया, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, और दूसरा यहां पर वर्ल्ड बैंक जिसको बोलते हैं, इसका नाम है, घर का नाम मतलब मेन नाम उसका क्या है, International Bank for Restructuring Restructure and Restructure Reconstruction and Development, IBRD जो है आपका, जिसको हम वर्ल्ड बैंक कहते हैं। ये दो इंस्टीट्यूशंस जो है उस ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस से बना दिए जाते हैं। समझ में आया? ये वर्ल्ड वॉर का जो इंपैक्ट है वो समझ में आया, वो यहां पर निकल के आया। उसके आउटकम्स यहां ये हुए कि ब्रेटन वुड इंस्टीट्यूशंस यहां फॉर्म हो गए, एक आईएमएफ और दूसरा वर्ल्ड बैंक। देन यहां पर जो आप देख रहे हैं, ये जो आपका आईएमएफ है, इसका क्या काम है? To deal with the external surplus and deficits of its member nations. जो भी आईएमएफ के मेंबर्स होंगे उसमें उसके जो भी एक्सटर्नल सरप्लसेस हैं उसके पास, वो देखना, उसको डील करना, और अगर डेफिसिट्स हो जाते हैं तो उसको डील करना। क्योंकि क्या होता है ना, कभी एक्सटर्नल सरप्लस हो गया, डेफिसिट हो गया, तो ठीक है हम सरप्लस कर गए, मैनेज कर, रेगुलेट कर लिया, डील कर लिया उसको। सरप्लस है तो उसको आपसे मैनेज कर लिया, कम हो जाए, सरप्लस नहीं होना चाहिए वरना सरप्लस हो जाएगा तो क्या डिमांड उतनी है नहीं, तो फिर डिप्रेशन आ जाएगा, ठीक है ना। और अगर डेफिसिट है तो प्राइसेस बढ़ने लग जाएंगे। तो चीजों को मैनेज करना, इकोनॉमिकली मैनेज करना। और वर्ल्ड बैंक का यहां पर क्या रोल हो गया? To finance the post war recovery reconstruction. War में जो भी यहां पर नुकसान हुआ उसको क्या करना, उसको फाइनेंस करना, ये वर्ल्ड बैंक का। सो डिसीजन मेकिंग जो थी in these institutions is controlled by western industrial powers. इन जो ये जो इंस्टीट्यूशंस को आप देख रहे हो, इनमें जो कौन डिसीजन लेगा, कैसे यहां पर चीज डिसीजंस होंगे, आईएमएफ में कौन डिसीजन सुनाएगा, ये डिसीजंस वेस्टर्न पावर्स लेंगी। ये यहां पर आज भी देखो यही दिखता है आपको, यूएस का बलबोला, ये सब चीजें, ठीक है ना। The US has an effective right of veto over the IMF and World Bank decisions. जाहिर सी बात है, वहीं बना तो वही उन्हीं का चीज आ जाएगी, क्लियर है। यूएस के अंदर ही बना था Bretton Woods. The early post war years, अब इसमें कुछ ज्यादा बचा नहीं है, सिंपल सी चीजें हैं, चैप्टर इज ऑलमोस्ट ओवर। देखिए, unprecedented growth of trade and income was inaugurated by Bretton Woods for the western industrial nations and Japan. तो अनप्रेसिडेंटेड, अनप्रेसिडेंटेड ग्रोथ मतलब समझ रहे हो ना, अनप्रेसिडेंटेड कि मतलब जो इमेजिन भी नहीं की गई थी इतनी ग्रोथ हुई। Of trade and income was inaugurated by the Bretton Woods for the western industrial nations and Japan. During this decade technology and enterprise were spread worldwide. Obviously बात है, इस पीरियड में जहां पर ये ग्रोथ को देख रहे हैं, टेक्नोलॉजी का बहुत एनहांसमेंट हुआ। Developing nations countries in a were in a hurry to catch up with the advanced industrial countries. अब जो डेवलपिंग नेशंस थे वो चाहते थे कि हम जो, जो इंडस्ट्रियल कंट्रीज हैं उनके साथ हम मेल खा लें, मतलब बराबर से काम करें, ये चीज़ आ गई। लेकिन अगेन डर यहाँ पर यही था इन कंट्रीज को, डेवलपिंग नेशंस को, कि कहीं ऐसा ना हो कि अभी जो हम कॉलोनियलिज्म से निकले हैं हम पे फिर कहीं कब्जा हो जाए। तो इनके अंदर डर आ गया, इन, इन नेशंस के अंदर जो कॉलोनियल नेशंस थे, जो डेवलपिंग नेशंस थे, उनका डर आ गया। डीकोलोनाइजेशन एंड, एंड इंडिपेंडेंस। देखिए, when the second world war ended, colonies in Asia and Africa emerged as free. World war खत्म हुई तो भाई इतना ज्यादा चीजें हो गई थी, पर देखो ब्रिटेन भी देखो नहीं अब कर सकता था, इंडिया को अपने कॉलोनी नहीं बना सकता था, पैसा ही नहीं था इतना, इतना दिक्कत हो गई, इतनी वॉर में पैसा खर्चा हो चुका था, था ही नहीं पैसा उसके पास, है ना। तो अब बहुत सारी कॉलोनीज जो थी वो एशिया और अफ्रीका में क्या हो गई, वो इंडिपेंडेंट हो गई, ठीक है। अब बहुत ज्यादा ओवर यहाँ पर क्या थी, पॉवर्टी थी, lack of resources, overburden, overburden by poverty, बहुत पॉवर्टी थी। Their economies and societies were handicapped by long periods of colonial rule. और इनकी इकोनॉमीज बहुत दिक्कतें थी भाई, इतना लंबा कॉलोनियल शासन चला था, अंग्रेजों का शासन चला, कॉलोनियल शासन चला कि अब इनकी सोसाइटीज जो है वो टोटली हैंडीकैप्ड हो चुकी थी। लेकिन मैं आपको जैसा बता रहा हूं कि इनको डर था, इनको डर था कि भैया डेवलपिंग नेशंस को डर था कि हम पे फिर से कब्जा ना हो जाए। तो इन लोगों ने क्या किया, इन लोगों ने बनाया अपना अलग से ग्रुप। देखो क्या लिखा है, IMF and the World Bank were designed to meet the financial needs of the industrial countries. Industrial countries जो हैं, यानी जो बनी डेवलप्ड कंट्रीज हैं, उनकी नीड्स को वहां पर वो ध्यान दे रहा है। Later shifted their focus towards developing countries. बाद में उन्होंने अपना फोकस उन डेवलपिंग कंट्रीज की तरफ मोड़ा, पहले सिर्फ इंडस्ट्रियल कंट्रीज को देख रहे थे अपना। Most developing countries were not benefited. उस वक्त भाई आईएमएफ वर्ल्ड बैंक सिर्फ डेवलप कंट्रीज को देख रहे थे, तो जो डेवलपिंग कंट्रीज थे उनको ज्यादा फायदा नहीं हुआ, वो were not benefited from the fast growth of the western economies, क्योंकि एक टिल्ट था ना भाई, यूएस के अंदर बना था Bretton Woods, IMF, World Bank, तो वो उन्हीं को देख रहा था वेस्ट डेवलप, डेवलप कंट्रीज को। इससे क्या हुआ, ये पता लगा कि भाई डेवलपिंग कंट्रीज को लगा कि हम पे तो ध्यान ही नहीं दिया जा रहा है, हम क्या करें। तो अब इसीलिए यहां पर ग्रुप बनाया गया, ग्रुप ऑफ 77, जी सेवेंटी सेवन को फॉर्म किया गया। ये था to demand a new international economic order, ताकि एक नया इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर बनना चाहिए। मतलब ध्यान दें एक डेवलपिंग कंट्रीज की तरफ, एक न्यू इंटरनेशनल, नया इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर।
ऐसा नहीं कि सिर्फ अमीर अमीर कंट्रीज को देखे जा रहे हो, उनकी इकोनॉमी को देखे जा रहे हो, उनकी इकोनॉमी के हिसाब से बाकी वर्ल्ड चलेगी, उनके इकोनॉमिक ऑर्डर के हिसाब से बाकी इकोनॉमिक ऑर्डर चलेगा वर्ल्ड का, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो एक नया इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर यहां पर इसकी बात जो है डिमांड करी गई। और इसका मतलब क्या है, एक ऐसा system that would give them the real control over their natural resources, कि भैया हमारे नेचुरल रिसोर्सेज के ऊपर डेवलपिंग कंट्रीज जो है उनके नेचुरल रिसोर्सेज के ऊपर हमारा ही कंट्रोल हो, ऐसा नहीं कि उनका कंट्रोल होना चाहिए, ठीक है ना। मोर डेवलपमेंट असिस्टेंस चाहिए हमको, फेयरर प्राइसेस होने चाहिए रॉ मटेरियल्स के, अभी तक क्या है डेवलप्ड कंट्रीज के हिसाब से हो रहे थे, एंड बेटर एक्सेस होना चाहिए for their manufacturing goods in developed countries markets. तो बेसिकली जो न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर लाने की बात करी गई वो इसीलिए ताकि हमारे हिसाब से चीजें चलनी चाहिए ना। अभी तक सब डेवलप्ड कंट्री के हिसाब से चल रही हैं, हमारे हिसाब से चलनी चाहिए, इसलिए इसकी डिमांड यहां पर करी गई। End of Bretton Woods and the beginning of the globalization. After 1960s क्या हुआ? Rising cost of overseas involvement weakened the US finances and competitive strength. अब देखो यूएस का पूरा बलबोला हो गया था और यूएस इतनी ज्यादा, इतनी जगह इन्वॉल्व हो गया, इतनी जगह इन्वॉल्व हो गया, अलग अलग कंट्रीज में फाइनेंस करने लगा कि अब वो भी क्या हो गया, ओवरसीज में वीक पड़ने लगा, क्योंकि आप इतनी जगह अपने आप को फैला बैठ गए तो आप किसी जगह एक जगह ही फोकस नहीं कर पा रहे हैं, तो आप वीक होने लग गए। यूएस डॉलर की वैल्यू जो है वो डिक्रीज करने लग गई इन रिलेशन टू गोल्ड, ठीक है, उसकी वैल्यू डिक्रीज करने लगी। एंड ये जो फिक्स्ड एक्सचेंज रेट का सिस्टम था कि भैया जैसे होता है फिक्स क्या है, जैसे आज के टाइम पे बोलेंगे फिक्स्ड, ऐसे बोलेंगे एक डॉलर की कीमत हमने बोल दिया फिफ्टी रुपीज, फिक्स हो गई, फिक्स कर दी गई। बट अब क्या है, फ्लोटिंग, आपका फिक्स्ड एक्सचेंज रेट की जगह floating exchange rate demand supply के हिसाब से चलता है, ठीक है ना, वो चीज। Introduction of a system called floating exchange rate, भाई जैसी डिमांड है डॉलर की मार्केट में उस हिसाब से उसका कन्वर्जन होगा। बात समझ में आ रही है, ठीक है। Earlier developing countries for loans and development assistance वो इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस की तरफ जाते थे, ठीक है, बट नाउ डेवलपिंग जो कंट्रीज हैं are forced to borrow now from western commercial banks and private lending institutions. Clear, ये बात समझ में आ गई। Earlier developing countries for loans and development assistance international institutions का जाते थे, ये जो आप देख रहे थे यहां पर, but now developing countries are forced to borrow from western commercial banks and private lending institutions. Clear हो गया? बहुत लंबा चैप्टर था, पढ़ते पढ़ते मैं थक गया हूं, हाँ, बोलते बोलते। तो पीरियोडिक डेट क्राइसिस यहां पर इन द डेवलपिंग वर्ल्ड आने लगी, lower incomes and increase poverty specially in the African and Latin America, इन सब जगह आने लगी। Most of the TVs, mobile phones, toys we see in the shop seem to made in China. देखते हो ना, चाइना में होगा। वेजेस क्यों है, क्यों most of the TVs, mobile phones and toys shops आप चाइना में देखते हो, क्यों? क्योंकि आपको इन शॉप, इन कंट्रीज में दिखेगा कि यहां पर लेबर कॉस्ट कम है, Wages are relatively low in the country like China because low cost structure of the Chinese economy. Most importantly low wages. भाई वहां लोग ज्यादा पैसा नहीं मांगते हैं काम करने के, लो वेजेस, समझ में आ रहा है। इसीलिए आज की डेट में ये सारे कंट्रीज एमएनसी के लिए बहुत फेवरेबल जगह हो गई, क्योंकि उनको पता है कोई अभी एमएनसी मतलब मल्टीनेशनल कंपनी, अब ये मल्टीनेशनल कंपनी मान ली जाएगी और चाइना में अपना बिजनेस सेटअप करेगी, तो एक तो उसको उतनी कॉस्ट नहीं लगनी, क्योंकि वहां के लोग, वहां पर लो वेजेस सिस्टम है, इतनी लो वेजेस नहीं है लोगों की, तो पैसा भी कम देना पड़ेगा और प्रोडक्शन भी हो जाएगा। Attractive destinations for investment by the foreign MNCs competing to world markets. Last two decades, the world's economic geography has been transformed as countries such as India, China, Brazil have undergone rapid economic transformation. है ना। तो लास्ट टू डिकेड्स आप देखोगे वर्ल्ड इकोनॉमिक ज्योग्राफी जो है, वर्ल्ड की, वर्ल्ड की जो इकोनॉमिक ज्योग्राफी है वो ट्रांसफॉर्म हो गई है। इंडिया, चाइना, ब्राजील जो है वो काफ़ी रैपिडली चेंज हुए हैं, है ना। और ये काफ़ी एक फेमस, हम, हम बार बार बोलते हैं कि इंडिया में इन्वेस्ट होगा, फॉरेन इन्वेस्टमेंट आएगा, तो ऑब्वियसली अब आप वेस्टर्न कंट्रीज में देखोगे तो वहाँ पर जो वेजेस हैं, वहाँ जो इनकम्स हैं वो ज़्यादा हाई हैं। तो एमएनसीज ढूंढते हैं ऐसी जगह पे कि जहाँ कम वेजेस हों, हम वहाँ काम कर, वहाँ जाएंगे, वहाँ काम देंगे लोगों को, हमें पैसा भी कम देना पड़ेगा और हमारा काम भी होगा। तो इसलिए ये कंट्रीज़ जो हैं अब एक तरह से इनके लिए यहाँ पर एक तरह से उनके लिए एक, एक सेटअप बन जाते हैं, एक उनका जगह बन जाती है जहाँ पर वो अपना सेटअप सिस्टम एमएनसी लगा सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये है पूरा चैप्टर, एक काफ़ी इंटरेस्टिंग चैप्टर था, काफ़ी अच्छा चैप्टर था, मुझे बड़ा पर्सनली पसंद आता है चैप्टर, है ना, क्योंकि काफ़ी नॉलेज है। एक बार इसको आप ncert में रीड ज़रूर करिएगा और काफ़ी आपको अच्छा लगेगा पढ़ के, ठीक है दोस्त। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं हम लोग अपने अब अगले लेक्चर में next week. So that's all for today from my side. पढ़ाई करते रहिए, मेहनत करते रहिए। जय हिंद, जय भारत।